हेलो, कैसे हैं आप लोग? तो आज हम लोग बेसिकली पढ़ने वाले हैं HALOALKANES के बारे में और HALOARENES के बारे में पढ़ने वाले हैं। मात्र और मात्र 30 मिनट में हम लोग पूरे इस HALOALKANES और HALOARENES के टॉपिक को देखेंगे और नीट में आए गए सवाल की किस तरह से प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस के ट्रेंड हैं ये हम लोग जानेंगे। तो चलिए चलते हैं हम लोग। तो नीट प्रीवियस ईयर के ट्रेंड को एनालिसिस करने के बाद मैंने जाना कि लगभग से लगभग इसमें इस टॉपिक का weightage लगभग 16.67% है दोस्तों। आप समझ पा रहे हैं कितना हाई परसेंटेज है इसका और इतना हाई है। तो अगर इस टॉपिक को अच्छे से देख लिया जाए, अच्छे से समझ लिया जाए, तो लगभग आप समझिए कि 10 नंबर कहीं नहीं जाने वाला। 10 नंबर बहुत मायने रखता है दोस्तों। लगभग लगभग आप समझिए कि 15 से 20 हज़ार रैंक आप अपलिफ्ट कर गए। तो चलिए जल्दी से जुड़ जाते हैं। मैं हूं डॉक्टर सत्यप्रकाश नारायण, MBBS PMCH। 30 minute में हम लोग देखने वाले हैं HALOALKANES और HALOARENES के नीट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के क्या ट्रेंड रहे हैं। ज़्यादा नहीं, 8 ट्रेंड हैं दोस्तों, लेकिन मैं मानता हूं इसमें जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। Introduction. Halo means halogen, halo means halogen, alkane means ऐसे ही हाइड्रोकार्बन जो होते हैं दोस्तों वो CnH2n, अगर वो अल्केन रहा तो CnH2n + 2, alkene रहा तो CnH2n और अल्काइन रहा तो CnH2n - 2 के साथ अगर कोई halogen ग्रुप लगा हुआ रहे तो वो HALOALKANE हो जाएगा। हेलो एरीन के लिए वैसे ही halogen और एरोमेटिक कंपाउंड होना जरूरी है। एरोमेटिक की क्या क्राइटेरिया है मैंने पिछले lecture में बताया था, तो कमेंट करके बताइए कि वो 4 क्राइटेरिया कौन कौन सी है जो एरोमेटिक कंपाउंड होने के लिए बहुत ज़रूरी है। तो ट्रेंड नंबर वन क्या है दोस्तों, चलिए तो चलते हैं। Check whether it is chiral और नॉट। ये कंपाउंड एक दे देगा दोस्तों, वो स्ट्रक्चरल फार्मूला के थ्रू हो या वो नॉमेनक्लेचर के थ्रू एक नाम दे देगा कि क्या ये कंपाउंड कायरल है या नहीं। ठीक है, तो चलिए यहाँ देखते हैं। कायरल होने के लिए अगर एक कार्बन है ये, तो इसमें चारों ग्रुप जो आपके हैं Cl, H, CH3, OH, ये अलग अलग होने चाहिए। आप यहाँ देख पा रहे हैं कि चारों जो ग्रुप हैं अलग अलग है। अगर ये हेलो एरीन हुआ तो इसमें हेलो इसके कारण हुआ, इसके कारण हुआ और इसके कारण एरोमेटिक हो गया दोस्तों। तो ये हेलो एरीन है। क्या इसके कार्बन जो हैं चारों ग्रुप अलग अलग हैं? तो आंसर is yes, अलग अलग हैं, all are different. Okay, so different होने के लिए then carbon is said to be chiral. Chiral का मीन्स क्या होता है, कायरल का मतलब क्या होता है दोस्तों? हैंड। हैंड होता है, ग्रीक में हैंड मतलब होता है। क्या मतलब हुआ यहाँ? Classical example of non superimposable mirror images. जैसे कि ये मेरा हाथ है, अगर इसका मैं मिरर इमेज लूँ तो जस्ट ये ऐसे इसके बगल में आएगा, क्योंकि अगर बीच में मिरर है ऐसे तो ऐसे आएगा, ठीक है। लेकिन क्या ये हाथ इम्पोज हो रहा है एक दूसरे पे? देखिए नहीं, क्योंकि इसके जो अंगूठे हैं वो इम्पोज नहीं हो रहे हैं। तो these hands are a classical example of non superimposable mirror images, so that's why these hands are chiral. Yes, ये हैंड्स मेरे क्या हो गए, कायरल हो गए। यहाँ पे देखिए दोस्तों कितने अच्छे से बताया गया फिगर के थ्रू। अच्छा, तो ये दोनों हैंड जो मेरे हैं वो आपस में क्या है, इनेंशियोमर्स हैं। क्या है दोस्तों, इनेंशियोमर्स हैं, ठीक है। लेकिन अगर बोतल का एग्जाम्पल लिया जाए, ठीक है, तो ये बोतल का जो मिरर इमेज होगा ऐसा ही होगा। और क्या एक दूसरे पे ये सुपर इम्पोजिबल है? यस, सुपर इम्पोजिबल है, तो ये कायरल नहीं है। जो non superimposable mirror images are known as chiral. Okay, तो कंपाउंड में इसकी क्या महत्वता है बताइए। देखिए जैसे कि एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, ये कार्बन है, इसके एक क्लोरीन है, एक CH3 है, एक इथाइल है और एक हाइड्रोजन है। तो बताइए कि क्या चारों अलग हुआ कि ये दोनों सेम हो गया? क्योंकि ये तो सेम लग रहा है। नहीं, ये सेम नहीं हुआ। अच्छा, कैसे पहचानते हैं कि ग्रुप सेम है या नहीं? तो सबसे अच्छा तरीका इसको पहचानने का ये है कि group are different when their molecular weight is different. तो बताइए इसका मॉलिक्यूलर वेट कितना हो गया, 12 3 15 हो गया दोस्तों, और इसका कितना हो गया, 15 प्लस 12 प्लस 2, 15 14 29 हो गया दोस्तों, है कि नहीं? तो दोनों अलग अलग हो गए और इसका एक वैसे ही इसका क्लोरीन का 13.5, तो चारों ग्रुप अलग अलग हैं। तो कंफ्यूज नहीं होना, जिस कार्बन पे चारों ग्रुप अलग अलग हो वो कायरल होता है, ठीक, क्लियर। आगे बढ़ें तो चलिए, कभी भी कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो चलिए ये एक कंपाउंड बहुत लंबा सा मैंने दे दिया है जानबूझ करके कि अगर इसे आप बना लिया तो आपको कायरलिटी में कहीं दिक्कत नहीं होगी। तो देखिए इस कंपाउंड, ये कार्बन जो है वो कायरल है क्या, बताइए। मैंने क्या बोला था, चार ग्रुप अटैच होने चाहिए। क्या इस पे चार ग्रुप है? एक ऑक्सीजन, एक CH3 और ये कितना बड़ा ग्रुप है कि नहीं? तो तीन ही ग्रुप तो हुआ, तो ये नहीं हुआ, ये कार्बन कायरल नहीं है। ओके, चलिए इस पे आते हैं, इस वाले कार्बन पे आते हैं। तो ये ग्रुप इतना बड़ा सा, एक ये और एक ये और ये इतना बड़ा ग्रुप, बताइए ये कार्बन कायरल है? एग्जैक्टली ये कार्बन कायरल है, ठीक है। तो चलिए अब फिर ऐसे ही देखते हैं, अगर आप ये बना लीजिएगा, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि बार बार आप देखिए कि अगर ये ग्रुप, ये ग्रुप और ये इतना बड़ा ये ग्रुप और इतना बड़ा ये ग्रुप, क्या ये कार्बन कायरल है? यस, एग्जैक्टली यस है। तो कायरल कार्बन देखने के लिए सिंपल सा आपको एक नियम याद रखना है, एक कार्बन पे चार ग्रुप लगे होते हैं और चारों ग्रुप अलग, उनके मॉलिक्यूलर वेट अलग अलग होंगे तो वो कार्बन कायरल होगा दोस्तों। बहुत सिंपल भाषा में मैं समझा रहा हूँ आपको, समझ जाइए, ठीक है। नीट में क्वेश्चन कैसे पूछता है, तो question can be asked in the form of compound. आपको कंपाउंड के डायरेक्ट स्ट्रक्चर दे देंगे, ठीक है, और पूछेगा कि ये चार जो स्ट्रक्चर है इसमें कौन कायरल है, बताइए इसमें कायरल कार्बन है या नहीं।
ठीक है, आपको उसका स्ट्रक्चर देखना है और बताना है। ठीक है, ये तो बहुत आसान सी हो गई। इसको थोड़ा ट्विस्ट करते हुए क्या करता है, वो स्ट्रक्चर नहीं देता है, स्ट्रक्चर आपको खुद लिखना पड़ता है, उसके वजह वो नेम देता है। नेम देगा तो आपको वो दो क्वेश्चन में पूछ लिया, एक तो कायरलिटी चेक करनी और इस बच्चे को नॉमेनक्लेचर आता है या नहीं, ये कंपाउंड का नेम लिख सकता है कि नहीं, तो एक ऐसा क्वेश्चन हो जाता है। ठीक है, तो चलिए आगे चलते हैं। <clears throat> तो कायरल है कि नहीं ये पूछता है। फिर उसके बाद पूछती है कि कायरलिटी होती है कि नहीं, ये नहीं पूछेगा, कायरल वर्ड नहीं देगा, और क्या बोलेगा कि ऑप्टिकली एक्टिव है कि नहीं बताइए। क्या पूछता है दोस्तों, ऑप्टिकली एक्टिव है कि नहीं, है कि नहीं, ऑप्टिकली एक्टिव माने कायरलिटी और ऑप्टिकली एक्टिव सिनोनिमस वर्ड हो गए। ठीक है, उसके बाद पूछता है ना ही कायरलिटी ना ही ऑप्टिकली एक्टिव है कि नहीं, ये पूछेगा क्या इस कंपाउंड में एसिमेट्रिकल कार्बन एटम है, ये पूछेगा। ठीक है, तो इसका भी आंसर क्या है कि आपको कायरलिटी ढूंढनी है। ठीक है, अच्छा इसके बाद और क्या दे सकता है कि इस कंपाउंड में बताइए क्या इसके जो मिरर इमेजेज होंगे, इन चारों में से कौन से ऐसे कंपाउंड हैं जिनके mirror images non super imposable होंगे, मतलब वो क्या पूछ रहा है, कायरलिटी। ये चार तरीके से कायरलिटी को घुमा फिरा करके कम से कम 15 से 20 क्वेश्चन इस ट्रेंड में, आप 35 साल के ट्रेंड में देखिएगा तो कम से कम हर एक साल लगभग लगभग कायरलिटी से क्वेश्चन रहती है। यहाँ नहीं रहेगी तो आइसोमर वाले में भी यही HALOALKANES के ही HALOARENES को लिख करके एक क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, तो कंसेप्ट मैंने बना लिया, क्या बना लिया भाई कि ऑप्टिकली एक्टिव जो कंपाउंड होते हैं, ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड का मतलब क्या हुआ, वही कायरल कार्बन एग्जिस्टिंग कंपाउंड। ठीक है, वो दो फॉर्म में पाए जाते हैं। कौन से दो, मेरे हाथ कौन से फॉर्म में पाए जाते थे, I am righty, so that's why I am dextro. और मैं अगर लेफ्टी हूँ, कोई बच्चे लेफ्ट लिखते हैं तो क्या बोलते हैं, मैं लेफ्टी हूँ, तो लेफ्टी का मतलब लीवो। ओके, वैसे ही कंपाउंड भी दो तरह के होते हैं, कौन कौन, डी और एल। डी का मतलब क्या हुआ, डेक्स्ट्रो माने राइटी, और एल मतलब लीवो माने लेफ्टी। ठीक है, चलिए राइट और लेफ्ट, वही एल से लीवो, एल से लेफ्ट। एकदम आसान आसान वर्ड में समझना है, हिंदी में समझना है, कोई अंग्रेजी नहीं, कोई बड़े बड़े वर्ड नहीं, एकदम आसान भाषा में समझते जाना है और आगे चलना है। ठीक है दोस्तों, चलिए अब ये हम समझते हैं कि अगर कोई कंपाउंड का फॉर्मेशन हुआ, सपोज that कि इस बीकर में, तो डी और एल फॉर्म में दोनों बन गया, क्योंकि अगर मान लीजिए कोई कंपाउंड है, ठीक है, एक कंपाउंड है और यहाँ पे Cl लगा हुआ है और यहाँ पे मान लीजिए किसी न्यूक्लियोफाइल का फिर अटैक हुआ और यहाँ ऐड हुआ, तो ये कंपाउंड और ये कंपाउंड क्या कायरल हुए, क्या बनने वाले प्रोडक्ट कायरल हो गए। तो जब भी कोई कायरल चीज़ होगा तो वो दो तरह से होगा, डी और एल। तो मान लीजिए उस बीकर में बना हुआ रख आ गया। अब क्या करना है, mixture of equimolar D and L form is racemic mixture. जब इस बीकर में डी और एल फॉर्म दोनों मिक्स हैं तो उस मिक्सचर को क्या बोलेंगे, और क्योंकि डी और एल फॉर्म दोनों बराबर हैं, इक्विमोलर हैं, बराबर सेम अमाउंट के हैं, तो इसीलिए क्या बोलेंगे दोस्तों, रेसमिक मिक्सचर। Very good.
ये रेसमिक मिक्सचर वर्ड कहाँ से आया, कभी सोचा है आपने? तो मैं सोचने पे बताता हूँ आपको। रेसमिक का वर्ड होता है, जैसे अंगूर के गुच्छे को आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे अंगूर का गुच्छा है। अब means a bunch of grapes, यानी कि यहाँ पे बंच का मतलब क्या हुआ, bunch of D and L compound is known as racemic mixture, क्योंकि दोनों मिले होते हैं। ग्रेप्स में भी जो अंगूर होते हैं दोनों सब मिले एक तरह के रहते हैं, इसीलिए। तो अब क्वेश्चन ये पूछता है दोस्तों कि मेथड बताइए जिससे कि डी और एल फॉर्म को अलग किया जा सके। Want to separate, yes, the process known as resolution. Resolution कहते हैं, रिजोल्यूशन कहते हैं, कुछ भी बोलिए, ठीक है। कन्वर्टिंग इनेंशियोमर इनटू डायास्टीरियोमर्स, ठीक है। आपको याद रखना है कि इनेंशियोमर्स किसी भी रूप में अलग नहीं होते हैं, ना ही उनके एटॉमिक कंपाउंड का वेट अलग होता है, सिर्फ और सिर्फ वो ऑप्टिकली एक्टिव, यानी कि प्लेन पोलराइज लाइट को राइट हैंड साइड मोड़ देना या प्लेन पोलराइज लाइट को लेफ्ट साइड मोड़ देना, ये उनमें अंतर होती है, बाकी कोई अंतर नहीं होता। लेकिन डायास्टीरियोमर्स में फिजिकल प्रॉपर्टीज अलग होते हैं, बॉइलिंग पॉइंट अलग होता है, ऐसे उनको अलग किया जाता है, ठीक है। रिजोल्यूशन करने के लिए जब भी दो लोग आपस में मिले हुए हों, उनको अलग करने के लिए उनके बीच क्या किया जाता है दोस्तों, रिजॉल्विंग एजेंट लाया जाता है। और रिजॉल्विंग एजेंट क्या होता है, यहाँ पे यूज़ किया जाता है टार्टेरिक एसिड, ठीक है। किसी भी मैटर को सुलझाने के लिए सीबीआई को आना पड़ेगा, और CBI is nothing but agent, FBI agent, तो यही रिजॉल्विंग एजेंट होते हैं टार्टेरिक एसिड, ठीक है। हम लोगों ने पढ़ लिया कायरलिटी के ऊपर क्वेश्चन कैसे आते हैं, कायरल कार्बन क्या होता है, वो ऑप्टिकली एक्टिव होता है, non super imposable mirror images होते हैं, वो एसीमेट्रिक कार्बन रखते हैं, और क्या दोस्तों इतना चीज़ हम लोग पढ़ लिए। फिर सॉल्यूशन जो बनता है उसमें कितने तरह के डी और एल जो रहते हैं उनको सेपरेट करने की विधि क्या है, रिजोल्यूशन कहते हैं, वेरी गुड। और रिजोल्यूशन जो रहती है उसमें हम लोग रिजॉल्विंग एजेंट के रूप में क्या लेते हैं, टार्टेरिक एसिड, वेरी गुड, ठीक है। तो हम लोग का एक तरीका खत्म, अब मात्र 7 तरीका और बचा है दोस्तों। अब जल्दी से पढ़ लेते हैं इसको। Important compounds and its formation. सबसे इंपॉर्टेंट कंपाउंड जो अगर HALOALKANES के रूप में देखें तो वो chloroform होता है। बस HALOALKANES का यूज समझ गए। फिल्मों में हमें बहुत दिखाया जाता है कि एक कैसी बोतल, बोतल बताइए किस बोतल में रहती है, बोतल नेम अगर बताते हैं आप हमें तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। किस कलर का बोतल रहता है chloroform, ये बताइए दोस्तों। chloroform जो होते हैं उसका पहले स्ट्रक्चर देखते हैं, ये एक HALOALKANE है या हेलो एरीन्स है? Yes, this is haloalkene, ठीक है, एल्केन होते हैं, ठीक है। इसमें कितने कार्बन होते हैं दोस्तों? ट्राइक्लोरोमीथेन।
क्यों मीथेन? क्योंकि एक कार्बन है। ओके, ठीक है। इसके प्रिपरेशंस पूछे जाते हैं, तो इसमें तीन विधि लिखा हुआ है, लेबोरेटरी प्रिपरेशन, इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन और कमर्शियल प्रिपरेशन। तीनों में क्या अंतर है सर? यस, अंतर है। लेबोरेटरी प्रिपरेशन का मतलब ये लैब में बना है। अच्छा, इससे क्या कंक्लूजन निकलता है? इससे ये कंक्लूजन निकलता है कि लैब में बनाने वक्त हम लोग ने इसके बनने के ऊपर कितना पैसा लगा, इन सभी बातों को दरकिनार करके वो कंपाउंड अच्छा बने इस पे फोकस किया। ठीक है। अच्छा, what about industrial preparation? Industrial preparation वो विधि है जो इंडस्ट्रीज में बनाई जाती है। तो इंडस्ट्रीज में बनाई जाती है किसके लिए? मास लेवल पे उसे डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए। और जब भी हम किसी चीज़ को मास लेवल पे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो हम लोग उसके इकोनॉमिक फैक्टर को ज़रूर इंक्लूड करते हैं। तो इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन में हम लोग उस तरह के विधि को ढूंढेंगे जो सस्ता हो, है कि नहीं, जिसमें कम पैसा लगे। और उसी का दूसरा नाम क्या है? Commercial preparation. That वो विधि, वो प्रिपरेशन जिसमें हमें कम पैसा खर्च करके वो कंपाउंड मिल जाए, तो आप समझिए कि वो इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन है और कमर्शियल प्रिपरेशन। तो इनमें पैसे की बात, पैसे का फैक्टर नहीं रहता है, ठीक है, इसमें फैक्टर का, लेकिन इसमें पैसा महत्व करता है। जो सस्ता होगा उसे ही हम अपनाएंगे इंडस्ट्रियल में और कमर्शियल में। ठीक है, चलिए chloroform बनाने की विधि हम लोग समझते हैं। सबसे पहले आप एक कंपाउंड लेंगे, ठीक है, ये क्या कंपाउंड है बताइए? Calcium hypo, very good, calcium hypochlorite. Okay दोस्तों, कैल्शियम हाइपोक्लोराइट है। कैल्शियम हाइपोक्लोराइट पाउडर फॉर्म में होता है। जब वाटर में हम डालते हैं तो रिएक्शन करके ये Cl2 gas दे देता है। ठीक है, ये Cl2 gas ये बंद चैम्बर में होता है, ये पाइप के थ्रू ऊपर आता है और इसे पाइप ही के थ्रू नीचे लाते हैं। अच्छा, ये क्या है? अच्छा, ये इसके प्रॉपर्टीज़ को बता रहा है कि ये दो प्रॉपर्टीज़ यहाँ रख रहा है, ये माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और क्लोरिनेटिंग एजेंट रख रहा है। ठीक है, इसके बाद ये नीचे आता है, यहाँ पे फिर एक दूसरे चैम्बर में भेजते हैं। इस टैंक का नाम क्या है दोस्तों? Chlorination tank, sorry chlorination tank नाम है दोस्तों इसका। क्लोरिनेशन टैंक में क्या होता होगा? Chlorination, very good. जब ये Cl2 और यहाँ पे किसके साथ क्लोरिनेशन होता है दोस्तों ये बताइए। सॉरी, थोड़ा अभी नए नए हैं दोस्तों तो ये प्रॉब्लम थोड़ा होता है, कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग रिजॉल्व कर लेंगे हर चीज़ को, है कि नहीं। अगर इच्छा सही है आपकी, अगर आप सच में चाहते हैं कुछ करना तो आपको कोई चीज़ नहीं रोक सकता है दोस्तों। मैंने तो यही सीखा है अपने लाइफ से, आप अपने विचार ज़रूर इस पर रखें। तो सबसे पहले Cl2 को इस एसीटोन से रिएक्शन करना पड़ता है अंदर क्लोरिनेशन टैंक में, इस क्लोरीन गैस को। ठीक है, जब एसीटोन से रिएक्शन करता है तो ये कंपाउंड बनाता है। ठीक है, इस कंपाउंड को फिर हम दूसरे टैंक में डालते हैं। एक क्वेश्चन आता है दोस्तों, एसीटोन का फॉर्मूला क्या होगा? एसीटोन का फॉर्मूला क्या होगा आप ही बताइए। एसीटोन जब ए लिखते हैं अपन तो देख रहे हैं ये बड़े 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 दो लाइंस हैं, ये दो लाइंस बताते हैं और इसमें O ऊपर ऐड कर दीजिए, मतलब इधर CH3 इधर CH3 और बीच में जो है उस पर O। ये एसीटोन का फॉर्मूला है, ठीक है। एसीटोन की जगह पे कभी कभी हम लोग क्या लेते हैं, इथाइल अल्कोहल लेते हैं। याद रखिए दोस्तों, कभी भी ethyl alcohol plus hypochlorite, calcium hypochlorite जोड़ करके भी बनाया जाता है। ये कंपाउंड जो यहाँ पे बन गया इसे नीचे लाया जाता है, नीचे ला करके इस टैंक में डाला जाता है। इस टैंक में जो ये कंपाउंड है और प्लस कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का पाउडर है, दोनों मिलके ये चमत्कारी पदार्थ, चमत्कारी प्रोडक्ट बन जाता है, जिसे क्या नाम दिया गया है, chloroform, ठीक है। और उसके साथ साथ बाई प्रोडक्ट के रूप में कैल्शियम एसीटेट मिलती है, कोई दिक्कत नहीं है, बस इतना ही है। आराम से क्वेश्चंस इसमें कैसे आते हैं कि बताइए chloroform का फार्मूला क्या है, एक, किस बॉटल में रखा जाता है, दो, इसके इंडस्ट्रियल और कॉमर्शियल लेबोरेटरी प्रिपरेशन क्या नाम है बताइए वो, और इसमें हम लोग क्या यूज़ करते हैं, हम लोग क्या यूज़ करते हैं दोस्तों, कैल्शियम हाइपोक्लोराइड। क्या ऑप्शन में Cl2 रहेगा तो वो ऑप्शन हो सकता है? नहीं हो सकता है। क्यों? Cl2 तो ये कैल्शियम हाइपोक्लोराइड को पानी में घोलने से बनता है। आप सोचिए कि आप डायरेक्ट Cl2 दे करके कैसे बना सकते हो, वो बहुत महंगा हो जाएगा, और यही तो मैं नहीं चाहता था इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन में। Cl2 gas को आप सोचिए कि उसको ढोने में, उसके टैंक्स को लाने में, उसको फिट करने में, स्टोर करने में कितना पैसा लगेगा। लेकिन इंडस्ट्रियल पर्पस पे हमें इस पैसे को कट करना है, तो मैं कुछ नहीं करूंगा, 5 बोरा ज़्यादा से ज़्यादा कैल्शियम हाइपोक्लोराइड खरीद लूँगा, उसे पानी में डालूंगा और दुनिया भर का मेरे पास क्लोरीन गैस होगा और फिर आगे काम करेगा। तो इसमें आंसर is calcium hypochlorite लेते हैं, जो कि माइल्ड, इसके बाद जो क्लोरीन बनता है mild oxidising agent, chlorinating agent होता है। इसके बाद यहाँ एसीटोन या इथाइल अल्कोहल लिया जाता है, इसका Cl2 से रिएक्शन होता है, कंपाउंड बनता है। ये कंपाउंड का फिर हम लोग क्या यूज करते हैं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्शन, फिर मुझे क्या मिल जाता है, chloroform. वेरी गुड, ये यहाँ तक खत्म हो गया दोस्तों। दूसरा जो कंपाउंड है वो PHOSGENE है। PHOSGENE का मतलब क्या होता है, अब ये जो चमत्कारी पदार्थ ऊपर जस्ट बना था जिसका नाम बोलिए chloroform है, chloroform का मैंने ऑक्सीडेशन करवाया, इसका मतलब क्या होता है, नेसेंट ऑक्सीजन। ये जब यहाँ पे ऑक्सीजन घुसा, ऑक्सीजन इंटर किया तो ये OH बन गया, और OH जब बना तो Cl को एज ए लिविंग ग्रुप निकाल दिया, तो ये क्या बन गया दोस्तों, ये क्लोरो, ये क्लोरो और बीच में इसका नाम क्या है, कार्बोनिल क्लोराइड। वेरी गुड, जिसका नाम क्या होता है, PHOSGENE बोलते हैं। ये एक पॉइजनस गैस है दोस्तों, मतलब ये पूरा खानदानी जो है chloroform का पॉइजनस गैस मारने और ये सब में यूज़ हो रहा है। आप देखिए, मारने से याद आया मुझे tear gas. Yes, tear gas मतलब आंसू का गोला, आंसू गैस छूट रहा है रोड पे, सुने आप लोग, ऐसा सुने ही होंगे, ठीक है। तो क्या मतलब होता है, ये हुआ chloroform. chloroform को मैंने जब HNO3 से रिएक्शन करवाया तो H is replaced by NO2, okay. और इसका नाम दोस्तों क्या होता है, क्लोरोपिक्रिक एसिड, क्लोरोपिक्रिक, ठीक है, जो कि इरिटेंट टू आई होता है और भीड़ में हटाने के लिए, मॉब को मोबिलाइज करने के लिए हम लोग फेंकते हैं, और जैसे ही फेंकते हैं तो ये कंपाउंड हवा में आ जाता है और आंखों को इरिटेंट करने लगता है और फिर सब लोग भाग जाते हैं, इसीलिए इसका नाम क्या है, आंसू गैस, ठीक है। तो ये हो गया दोस्तों दूसरा कंपाउंड। तीसरा कंपाउंड जो आता है फ्रियॉन्स, बहुत लोग सुने होंगे, ये क्या है, CFCs, Chlorofluorocarbons. Chlorofluoro, what is C freons? Chlorofluoro derivative of methane and ethane, okay, is known as freons. ठीक है भाई, फ्रियॉन्स के फोटो देखते हैं। अगर ये मीथेन है तो इसके H को रिप्लेस कर दिया F से, H को रिप्लेस कर दिया F से, H को रिप्लेस कर दिया Cl से। ठीक है, यहाँ भी वही हुआ है, आप देख पा रहे हैं सभी H को रिप्लेस कर दिया, या तो फ्लोरो से नहीं तो क्लोरो से। ठीक है, fluoro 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 chloro, fluoro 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 chloro chloro. ठीक है, ये दोस्तों देखिए इथेन है, यहाँ सब मीथेन के प्रोडक्ट हैं। ठीक है, तो इसका इस पर्टिकुलर कंपाउंड का नाम क्या है दोस्तों? फ्रियोन 12। ठीक है, और इस पर्टिकुलर कंपाउंड का नाम क्या है? फ्रियोन 11। दोस्तों कभी कभी क्या होती है, मैं खुद पढ़ाना तो चाहता हूँ बहुत, लेकिन ड्यूटी रहती है, ठीक ठाक ड्यूटी रहती है, अच्छी ड्यूटी, हेक्टिक ड्यूटी रहती है दोस्तों, तो कभी कभी वीडियो डिले हो जाता है, तो उसके लिए मैं माफ़ी भी चाहता हूँ। और मैं हरदम कोशिश करता हूँ कि आपको समय पे, और मैं चाहता हूँ कि सभी बच्चों को इस वीडियो से फ़ायदा हो। मैं जानता हूं कि ये वीडियो बहुत आपके लिए लाभदायक है। अभी आप जो पढ़ रहे हैं बस ये सप्लीमेंट मिल जाए तो आपको बहुत फ़ायदा होगा दोस्तों। थोड़ा जो 30 मिनट का दायरा है इसमें मैं बहुत चीज़ बताने की कोशिश किया हूँ, तो हो सकता है कि 30 मिनट से थोड़ा ज़्यादा हो जाए, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। लेकिन दोस्तों अगर ये वीडियो आप पूरा देख रहे हैं तो यकीन मानिए आपको कम से कम ये जो 10 नंबर मैंने पहले बोला था वो 10 नंबर 20 नंबर में नहीं बदल गया तो फिर मुझे बोलिएगा। मैं पूरे ईमानदारी के साथ पढ़ाता हूँ दोस्तों, आप देख पा रहे हैं। और आप आने वाली वीडियो में मुझे जज करिए, आप जो करिए, लेकिन देखिएगा मैं बहुत ईमानदारी से पढ़ाता हूँ। तो मोस्ट कॉमन फ्रियोन्स कौन होता है दोस्तों? फ्रियोन 12 होते हैं। ठीक है, ये क्या करता है? डिप्लीशन, डिप्लीशन मतलब छेद, आप तो जानते ही होंगे डिप्लीशन मतलब क्या होता है दोस्तों, छेद कर देता है ये। ठीक है, ओजोन लेयर में, ओजोन लेयर के किस स्टेटा में? अपर स्टेटा में। ठीक है, यहाँ से मैं आपको इन्वायरमेंटल इश्यूज के चैप्टर्स में भी ले जाता हूँ। कभी कभी क्वेश्चन आ जाता है कि फ्रियोन्स ओजोन किस लेयर को पहले तो डिप्लीट करते हैं, तो answer is ozone layer. Ozone layer में कौन सा स्टेटा? अपर स्टेटा। देखना एक जगह से दो क्वेश्चन कैसे लिंक्ड हो जाती है, या आप केमिस्ट्री के इन्वायरमेंटल केमिस्ट्री के भी क्वेश्चन इससे सॉल्व हो जाएंगे। तो इन्वायरमेंटल केमिस्ट्री से याद आया कि अगला वीडियो, छोटा सा वीडियो मात्र 10 से 15 मिनट में दोस्तों इन्वायरमेंटल केमिस्ट्री का मैं करवाऊंगा। इससे 1 से 2 क्वेश्चन आते हैं, चुटकियों में मेरा काम हो जाएगा, मैं एक चैप्टर भी हो जाएगा और कॉन्फिडेंस। कोई भी चैप्टर कभी भी छोड़ के आपको नीट में नहीं जाना दोस्तों। वो एक चैप्टर छोटा सा जिससे क्वेश्चन आए या नहीं आए, इतना बड़ा आपके अंदर कॉन्फिडेंस में छेद कर देगा, जो कि मुझे मंजूर नहीं। नीट एस्पिरेंट को कभी भी कॉन्फिडेंस कम नहीं करना है। कॉन्फिडेंस का गेम है ये और किसी चीज़ का गेम नहीं है। अगर आप मरीज़ देख रहे हैं, अगर मैं यही बात बोलता हूँ कि अगर आप मरीज़ देख रहे हैं तो किस तरह से आप समझिए कि आपको डील करना होगा। अगर आप कॉन्फिडेंस लूज कर दीजिएगा, अगर पेशेंट्स मान लीजिए उस तरह से सेचुरेट नहीं कर पा रहा है या कुछ नहीं आप ठीक कर पा रहे हैं और आप अगर कॉन्फिडेंस लूज कर दीजिएगा तो पेशेंट तो नहीं बचने वाला। इसीलिए ज़रूरी सबसे पहले ये है कि आप अपने कॉन्फिडेंस को बुलंद रखें, तभी आप कुछ ऐसा कर पाएंगे, इंटरवेंशन या जो भी है।
तो वो पेशेंट को बचाने के लिए। इसीलिए जो डॉक्टरी के गुण होते हैं वो मेडिकल कॉलेज में नहीं, नीट की तैयारी के वक्त ही बच्चे सीखते हैं। तो अपने अंदर डॉक्टर के क्या क्या गुण हैं, लक्षण हैं, ज़रूरी चीज़ें हैं, वो इनकलकेट करिए तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। तो चलिए दोस्तों, बातें ज़रूरी हैं, मोटिवेटिंग बातें बहुत ज़रूरी हैं, लेकिन वीडियोस थोड़ा लंबा हो जाएगा, ठीक है। डिप्लेशन ऑफ ओजोन लेयर हो गया। अदर रेफ्रिजरेंट के रूप में क्या होता है, अमोनिया यूज होता है। डीडीटी का नाम आपने बहुत बार सुना होगा दोस्तों, बायोलॉजी में भी बात हुई है, बताइए कहाँ बात हुई, बायोमैग्निफिकेशन में बात हुआ है। डीडीटी में ये जो कंपाउंड है इसको क्लोरल बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, ट्राइक्लोरो एसिटल्डिहाइड। क्या बोला जाता है, ट्राइक्लोरो एसिटल्डिहाइड को अगर हम क्लोरोबेंजीन से रिएक्शन करवाएंगे in the presence of conc H2SO4 gives us DDT। DDT का फुल फॉर्म क्या होता है, हम ना हम रटना नहीं है। डाइक्लोरो, ये किसका डाइक्लोरो है, इन दोनों का डाइक्लोरो है, डाइक्लोरो हो गया। उसका डाइफिनाइल, डाइफिनाइल कहाँ है, ये फिनाइल और ये फिनाइल ग्रुप मिलकर डाइफिनाइल बना रहा है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद ट्राइक्लोरो, ये जो कार्बन है इसके तीन क्लोरो को मैंने ट्राइक्लोरो बोला है और इथेन में इस बॉक्स में दो कार्बन को बोला हूँ, इसलिए इस डीडीटी का फुल फॉर्म क्या हो गया, आंख बंद करिए, डी से डाइक्लोरो, डी से डाइफिनाइल, ट्राइक्लोरो इथेन, ठीक है। ये हो गया डीडीटी दोस्तों। यूजेज क्या है आप बताइए, बहुत इसके तो यूजेज पे बहुत चर्चा चलती है, डिबेट चलती है कि हम इंडिया को थर्ड वर्ल्ड कंट्री कहा जाता है और यहाँ पे इसकी यूज होती है दोस्तों। ये अमेरिका का साजिश है कि हम लोग को थर्ड वर्ल्ड कंट्री कहा जाता है, लेकिन इंडिया is leading. India 10 साल से 15 साल के अंदर आप देखिएगा एट the par level दुनिया के लेवल पे खड़ा हो जाएगा। ये एक बड़े लोगों की साजिश होती है कि छोटे लोगों को छोटा बोलो ताकि वो इन्फीरियर फील करे, हमें इन्फीरियर फील नहीं करना है। यही चाल जो है अमेरिका चल रहा है दोस्तों, ये पॉलिटिक्स है। लेकिन <laughs> rate of nucleophilic substitution reaction is very very important, ये पूछा जाता है। मैंने दो ट्रेन खत्म कर दिया दोस्तों, आपको पता चला, एक कायरलिटी के ऊपर, एक इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स के फॉर्मेशन के ऊपर। Now comes तीसरा, rate of nucleophilic substitution reaction. यहाँ मेरे कान खड़े हो गए जब मैंने न्यूक्लियोफिलिक सुना, न्यूक्लियोफाइल सुना, सब्स्टिट्यूशन सुना, दो वर्ड तुरंत तुरंत आ गए। न्यूक्लियोफाइल क्या होता है सबको पता है, सब्स्टिट्यूशन क्या होता है सबको पता है, अब इस लेवल पे आपको बताने की जरूरत नहीं है। तो rate of nucleophilic substitution reaction कभी भी पूछे, ठीक है, तो न्यूक्लियोफाइल ऐड दिमाग में लाना है। लेकिन क्या हो जब वो न्यूक्लियोफाइल बोले ही ना, जैसे कि रेट ऑफ हाइड्रोलिसिस बोल दे, तो आपको ध्यान रखना है कि यहाँ न्यूक्लियोफाइल है OH माइनस आ रहा है, H2O से टूट करके OH माइनस न्यूक्लियोफाइल आ रहा है दोस्तों। कभी कभी न्यूक्लियोफिलिक एडिशन या न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन नहीं बोल के क्या बोलेगा, सॉल्वोलाइसिस। सॉल्वोलाइसिस का मतलब क्या होता है, solvent water as a use हुआ है, तो वहां भी न्यूक्लियोफाइल OH माइनस आएगा दोस्तों। समझ पा रहे हैं, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन का reactivity is slow, low, lowest, fastest ऐसे करके पूछ सकता है। अगर ये हाइड्रोलिसिस और सॉल्वोलिसिस बोले तब पर भी आपको दिमाग में ये रखना है कि ये क्या है, nucleophilic substitution reaction. Very good. अब देखिए ये चमत्कारी डायग्राम, ये अगर न्यूक्लियोफाइल है, ये अगर न्यूक्लियोफाइल है तो इस बेंजीन रिंग में सबसे पहले कंस्ट्रक्ट करूंगा, बनाऊंगा, और मैं यहाँ देखूंगा कि इस न्यूक्लियोफाइल को कौन फायदा पहुंचाएगा, कौन सा चार्ज। तो न्यूक्लियोफाइल है अपोजिट अट्रैक्ट, न्यूक्लियोफाइल को फायदा पहुंचाएगा प्लस चार्ज। अब मैं दो ग्रुप ऐड करूंगा, क्या अगर डोनर यहाँ डोनेट करेगा, this is the flow of electron, और मैंने कल बताया था कि जिधर इलेक्ट्रॉन जिधर जाता है उधर माइनस देता है और जिधर से जाता है उधर प्लस देता है, ठीक है। तो अगर आप बताइए कि ये जो माइनस चार्ज है यहाँ पे तो माइनस आ जाएगा बहुत सारा, क्या ये माइनस इस न्यूक्लियोफाइल को फ़ायदा पहुंचाएगा या घाटा? रिपेल करेगा दोस्तों। तो डोनर जो हो गया इस न्यूक्लियोफाइल को स्वागत welcome नहीं कर रहा, अनफेवर the nucleophile, ठीक है। बशर्ते अब देखिए यहाँ एक्सेप्टर को देखिए, एक्सेप्टर का क्या मतलब होता है? Accepting the electron. Electron को जब एक्सेप्ट किया तो यहाँ माइनस, यहाँ प्लस, और प्लस आने से न्यूक्लियोफाइल खुश खुश, यानी कि welcome nucleophile. Okay, अब देखिए अनफेवर न्यूक्लियोफाइल कर दिया था, इसीलिए इसको जो चीज़ आपको अनफेवर करे उसको डीएक्टिवेटर मानिए। नीट के तैयारी में जो आपको कॉन्फिडेंस लूज करे, बोले कि आप तो बुड़बक हो, भोंदू हो, गधे हो, समझ लीजिए वो डीएक्टिवेटर है लाइफ में। जो आपको मोटिवेट करे वो क्या है? एक्टिवेटर है, ठीक है। हम लोग के दौरान तैयारी में कितने लोग हम लोग को डिमोटिवेट करते हैं दोस्तों बताइए, लेकिन अपने कान को बंद रखना है, अपने दिमाग को चालू रखना है, और उन्हीं लोगों को तो हमको दिखाना है मेहनत करके, है कि नहीं? मैं उन्हीं लोग को दिखाना है। डीएक्टिवेटर हो गया तो देखिए जो भी एक्टिवेटर होते हैं, है कि नहीं, जो भी एक्टिवेटर होते हैं वो ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप होते हैं, और जो भी डीएक्टिवेटर होते हैं मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप होते हैं। कॉन्सेप्ट यहाँ से क्या सीखना है दोस्तों कि न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में माइनस आई या माइनस एम ग्रुप मतलब एक्सेप्टर रिएक्टिविटी को बढ़ाता है, जबकि न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में प्लस आई और प्लस एम यानी कि डोनर ग्रुप रिएक्टिविटी को कम करता है। कितना आसान सा कॉन्सेप्ट है। If you have problem with group identification, अगर आपको दोस्तों कभी कभी बहुत सारे बच्चे हैं ऐसे जिनका ऑर्गेनिक थोड़ा वीक होता है, तो अगर आप ग्रुप में ग्रुप आइडेंटिफिकेशन करने में दिक्कत होता है तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं कि मुझे नहीं समझ में आता है। मैं अगला जो वीडियो या कभी जो वीडियो बनाऊंगा एक दो क्लास बाद, वो सब्स्टिट्यूएंट इफेक्ट में ही बना दूंगा कि किस तरह से सब्स्टिट्यूएंट को पहचानना। बहुत ईजी तरीका है दोस्तों सब्स्टिट्यूएंट को पहचानने का। आप थोड़ा टॉलरेट करिए, थोड़ा अपना पहले कॉपी से पढ़ के आइए कि ग्रुप्स कैसे पहचाने जाते हैं। बाकी मैं वीडियो बनाने के लिए तैयार हूँ, अगर कोई दिक्कत है तो कमेंट कर सकते हैं। तो तीन तरह के दोस्तों ट्रेंड खत्म। तीसरा ट्रेंड क्या था मेरा कि rate of nucleophilic substitution reaction में ईज, कितना आसानी है, तो बढ़ाता कौन है? माइनस आई और माइनस एम। घटाता कौन है? प्लस आई और प्लस एम। खत्म हो गया। दो वर्ड और कौन से बताए थे मैंने, बताइए? Rate of hydrolysis, rate of solvolysis, दोनों हिंट कर रहा है कि न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है दोस्तों।
ये होती है बात, जब मन लगा के पढ़ता है आदमी तो उसका रिजल्ट तो निकलता ही निकलता है, उसको कोई नहीं रोक सकता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट रिएक्शंस ऑफ HALOALKANES और HALOARENES, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ये थोड़ा धैर्य से पढ़ना है और पढ़िए आप मेरे साथ, आपको मैं बता रहा हूँ बहुत मजा आने वाला है। चलिए, तो सबसे पहले हेलोजिनेशन। हेलोजिनेशन का मतलब ही है हेलोजिनेशन, halogen की कहीं बात हो रही है। halogen में क्या आते हैं? फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन आते हैं दोस्तों, ठीक है। हेलोजिनेशन जो हो रहा है इसमें आप देखिए कितने हाइड्रोजन लगे हुए हैं, ये रिप्लेस कर देता है सभी हाइड्रोजन को दोस्तों, ठीक है। सभी हाइड्रोजन को रिप्लेस कर देगा, किससे कर देगा भाई? क्लोरो से। So that's why it is known as chlorination. ये halogen से रिप्लेस हो रहा है, इसीलिए नोन एज हेलोजिनेशन। आप देखिए इस तरह के हेलोजिनेशन जो होते हैं उसमें आप देखिएगा कि सबसे पहले यहाँ पे Cl2 या X2 दे देगा और सनलाइट देगा। जैसे ही सनलाइट दे, दिमाग क्लिक कर जाना चाहिए कि यहाँ से प्रकाश निकलने वाला है, ठीक है दोस्तों। और ये डॉट बता रहा है मुझे, ये डॉट मुझे बता रहा है दोस्तों कि कुछ और नहीं बल्कि फ्री रेडिकल मैकेनिज्म से जाता है। किस मैकेनिज्म से जाता है दोस्तों? फ्री रेडिकल मैकेनिज्म से जाता है, ठीक है। फ्री रेडिकल मैकेनिज्म से जाता है दोस्तों, ठीक ना। चलिए, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म हो गया तो ये क्या करेगा, सभी जगह जो है अपने क्लोरो क्लोरो को लगा देगा ये, और इसके डबल बॉन्ड जो है खत्म हो जाएंगे। देख रहे हैं दोस्तों, सभी जगह लग गया। सॉरी, यहाँ पे गलती हो गई है मुझसे लगती है, ये नहीं होगा, अब सही है, ठीक है। तो ये कंपाउंड आप देखिए पूरा इसमें C6H6 और Cl6 हो गया दोस्तों। C6H6 CX, इसमें हेलोजिनेशन में मैंने X2 लिया और सनलाइट लिया तो फ्री रेडिकल मैकेनिज्म से गया। इसका बेंजीन पे करने पे ये कंपाउंड का नाम C6H6Cl6 है। इसके नेम क्या है दोस्तों? इसको बोलता है बेंजीन हेक्साक्लोराइड, ठीक है। इसी का नाम क्या है? गैमेक्सिन। इसी का नाम क्या है? लिंडेन। इसी का नाम क्या है? हेक्साक्लोरोसाइक्लोहेक्सेन। इसी का क्या नाम है दोस्तों? 666। उतना कौन बोले C6H6Cl6, सबसे अच्छा बोल दो 666, है कि नहीं। साइंटिस्ट लोग का ये सब बनाया हुआ है दोस्तों। यूज क्या है? इंसेक्टिसाइड। ओके, चलिए कोई दिक्कत नहीं है। अब ये बताइए, अगर ये कंपाउंड है, ठीक है, ये कंपाउंड दे देगा। नीट में बहुत बार ये क्वेश्चन आया, बाप रे बाप, कम से कम कुछ नहीं आया होगा तो 5 बार तो जरूर आया होगा ये क्वेश्चन। ये क्या है दोस्तों, इस कंपाउंड का नाम बताइए, मैंने पिछली क्लास में बताया था, कमेंट करके बताइए इसका नाम क्या है। मैंने हिंट दे रहा हूँ बार बार, क्या है, क्या नाम है इसका? चलिए वेरी गुड, जाइलिनी। जाइलिनी है। जाइलिन को अगर ये क्या दे रहे हैं, हेलोजिनेशन करवा रहे हैं, क्लियर है। कौन से मैकेनिज्म से जाएगा? फ्री रेडिकल मैकेनिज्म से जाता है, ठीक है। जब जाता है तो ये तीनों H को रिप्लेस कर देगा। तो मेरा ये क्वेश्चन है कि सर यहाँ पे जो हाइड्रोजन है या उस बेंजीन रिंग में जैसे इसको तोड़ रहा था, इसको क्यों नहीं तोड़ सकता है? तो मैंने इससे पहले मैं तो सब चीज़ बता चुका हूँ कि कभी भी एरोमेटिसिटी इतनी आसानी से लूज नहीं होती है दोस्तों, ठीक ना। इसके पास जब इधर हाइड्रोजन ऑप्शन है ही तो ये अपना एरोमेटिसिटी क्यों लूज करेगा? कभी नहीं करेगा। तो ये क्या बोलता है क्लोरीन को कि भाई तुमको अगर लगना है तो यहाँ लगो, नहीं तो जाओ यहाँ से। तो फिर क्लोरीन बोलता है ओके मैं यहाँ लग जाता हूँ। तो ये तीनों एच को रिप्लेस करके ये बन जाता है। इसका क्या नाम हो जाएगा दोस्तों, आप बताइए कमेंट करके। ट्राइक्लोरो, क्या नाम हो जाएगा? ट्राइक्लोरो जाइलिनी या मिथाइल बेंजीन, जो आप बोलना आप चाहते हैं, ट्राइक्लोरोजाइलिनी या ट्राइक्लोरो मिथाइल बेंजीन बोलते हैं इसको, ठीक है। स्पेशल टाइप का आप देखिए एक तरह से कि इसी हेलोजिनेशन में ही दो तरह के हेलोजिनेशन हो गए। एक हो गए जब आप X2 sunlight लिए थे, और एक है कि X2 के साथ आपने सनलाइट को नहीं लिया, किसको लिया, FeCl3 या Fe दिया रहता है। ये क्या है दोस्तों, अपने ल्यूइस एसिड है। और जब आप X2 plus FeCl3 लेते हैं तो ये X plus as a electrophile आपको देता है। इलेक्ट्रोफाइल, अब कान खड़े हो गए मेरे, इलेक्ट्रोफाइल देता है, ठीक है। इलेक्ट्रोफाइल क्या करता है, यहाँ पे लग जाता है दोस्तों, बहुत सिंपल है, आसान। इलेक्ट्रोफाइल का ओरिएंटेशन आपको कैसे पता चलेगा कि इलेक्ट्रोफाइल कहाँ लगेगा, बीच ग्रुप एज अ टेस्ट कहाँ किस पोजीशन पे लगेगा, ये डिपेंड करता है इस जी जो ऑलरेडी प्रेजेंट रहता है कभी। ये तो सिंपल है, बेंजीन में ये कहीं भी लग सकता है, क्योंकि मैंने बताया था कि सभी कार्बन जो है बराबर हैं आपस में, तो आप कहीं लगाइए कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन इस ग्रुप में अगर ग्रुप लगा हुआ है तो उसमें कहाँ जाता है ये देख लेते हैं जल्दी से कि अगर एक्टिवेटर फॉर इलेक्ट्रोफाइल कौन होगा। इलेक्ट्रोफाइल के लिए एक्टिवेटर का काम करता है डोनर, प्लस आई और प्लस एम। कैसे, ये पहले जो मैंने बताया था कि इलेक्ट्रोफाइल आएगा, प्लस चार्ज है, और इसको बेंजीन में कौन सा चार्ज इसको पसंद है, negative charge. Negative charge donor देता है तो नेगेटिव चार्ज आता है और वो इलेक्ट्रोफाइल को पसंद है, है कि नहीं? आप समझ पा रहे हैं? नहीं समझ पा रहे हैं? ओके ओके, मैं बता देता हूँ जल्दी से, टाइम का कंस्ट्रेन है दोस्तों, ड्यूटी भी है, चलिए कोई नहीं। अगर मान लीजिए कि यहाँ पे मैंने बताया था आपको दो ग्रुप ऐसे करके बनाने हैं, एक ऐसे और एक ऐसे, ठीक है। ये मान लीजिए डोनर हो गया, डोनर आने से नेगेटिव चार्ज इसको पसंद है, यस, यानी कि डोनर is activator. Donor जब एक्टिवेटर हो गया यानी कि plus I plus M group रहे तो वो ऑर्थो और पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप होता है। और वैसे ही माइनस आई और माइनस एम क्या होगा दोस्तों बताइए, इलेक्ट्रोफाइल के लिए एम मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप होगा। सिंपल, कितना आसान है। ये मैंने पढ़ लिया, क्या पढ़ लिया भाई, हेलोजिनेशन रिएक्शन, ठीक है। दूसरा क्या है, चलिए दूसरा है रिएक्शन विथ grignard reagent, है कि नहीं। grignard reagent क्या होता है भाई, मैंने सुना है, आपने सुना है कभी grignard reagent? सुना ही होगा। इसका दूसरे वे में दोस्तों grignard reagent अब नहीं नाम बोलता है, इसको अब देता है Mg ether के फॉर्म में। HALOALKANES RX है, HALOARENES PHX है, ठीक है। इसका जब आपने रिएक्शन करवाया Mg dry ether से तो ये क्या बन जाता है, RMgX। यही होता है grignard reagent, ठीक है। या आपने PHX को जब रिएक्शन करवाया Mg dry ether से तो PHMgX बन जाता है, यही है grignard reagent. यानी पे क्या हुआ, मेटालो क्या बोलते हैं, कार्बन और मेटल के बीच में बॉन्डिंग बन जाता है, organo metallic bond is present. कौन सा बॉन्ड, ऑर्गेनो मेटालिक। ऑर्गेनो क्यों, क्योंकि ऑर्गन का यहाँ सॉरी ऑर्गेनिक का यहाँ कार्बन है और मेटल के रूप में Mg है, ठीक है। तो ऑर्गेनो मेटालिक बॉन्ड इसको बोलते हैं, ठीक है।
grignard reagent को आंख बंद करना है और हरदम यही बोलना है कि ये कुछ नहीं बल्कि R- और pH- का ही, मतलब अगर इतना बड़ा RMgX है तो इससे हमको क्या मिलने वाला है, R-, pH MgX इतना बड़ा तो इससे हमको क्या मिलने वाला है, pH-, simple. तो हमको ये grignard reagent जस्ट डोनर का काम कर रहा है। ये क्लियर हो गया दोस्तों यहाँ पे। लेकिन अब क्वेश्चन ये उठता है, क्या ये R- और pH- किसकी तरफ बिहेव करेगा, क्या ये एसिड है, ठीक है, या ये न्यूक्लियोफाइल है? तो अब देखते हैं क्या होता है। अगर ये स्ट्रॉन्ग बेस कब होगा, जब इसके साथ एसिड कोई रिएक्ट करने के लिए तैयार हो, if reaction with acid. और न्यूक्लियोफाइल कब होगा, जब एसिड बेस रिएक्शन नहीं होगा, तब ये जो न्यूक्लियोफाइल है की तरह एक्ट करेगा। क्लियर। अच्छा, कैसे पता चलेगा कि सर यहाँ एसिड बेस रिएक्शन हो रहा है कि नहीं? एसिड बेस रिएक्शन देखने के लिए आपको कुछ नहीं करना, आपको देखना है कि उस कंपाउंड में क्या हाइड्रोजन किसी मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव कंपाउंड एलिमेंट से जुड़ा हुआ है। कौन? FON, phone करते हैं हम लोग, याद रखना है FON, ठीक है। अच्छा, वो रहे तो समझ लीजिए कि उसमें एसिडिक हाइड्रोजन है और grignard reagent में CH3 जो है सिर्फ और सिर्फ इसमें, जैसे कि H2O को तोड़ा आपने तो क्या बना, H+ और OH- बना, ठीक है। तो ये H+ के साथ ये रिएक्ट कर जाएगा और क्या बना देगा, CH4, ठीक है। और जितना हाइड्रोजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट से जुड़ा हुआ है, जैसे कि हाइड्रोजन के केस में देखिए कि <coughs> सॉरी, हाइड्रोजन के वाटर के केस में कितने हाइड्रोजन इस मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव से जुड़े हुए हैं, दो, तो दो ही CH4 बनेगा दोस्तों। अगर अमोनिया की बात मैं कर रहा हूँ, अमोनिया में कितने हाइड्रोजन है, 3 हाइड्रोजन है दोस्तों, तो 3 CH4 बनेगा। ऐसे ही अगर सभी कंपाउंड में आप देख पा रहे हैं कि क्या है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव से जुड़ा हुआ, यहाँ 2 है इसलिए 2 बन रहा है दोस्तों, यहाँ 2 है इसलिए 2 बन रहा है। तो जितने मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट से हाइड्रोजन जुड़े हुए रहेंगे उतना ही ये मीथेन देता है दोस्तों। क्लियर हो गया, कोई शक संशय नहीं है। अब आइए यहाँ पे कि न्यूक्लियोफाइल के जैसा कब एक्ट करेगा, जब कोई एसिड बेस रिएक्शन ना हो, यानी कि वो हाइड्रोजन किसी मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव से अटैच्ड नहीं हो, ठीक है। तो क्या होता है उसमें, वो CH3- act करता है किसके जैसा, न्यूक्लियोफाइल के जैसा। मान लीजिए ये दोस्तों क्या है, एसिटल्डिहाइड है। एसिटल्डिहाइड में CH3- क्योंकि Grignard is just a source of R-, मैंने अभी बताया, तो यहाँ एक्ट करेगा, ये माइनस है, ये बॉन्ड ऊपर खुलेगा, यहाँ माइनस बनेगा, यहाँ प्लस बनेगा, ये प्लस को लेकर यहाँ अटैक करेगा और ये CH3 जुड़ जाएगा और O- MgX के साथ। अगर इसमें मैं फिर वाटर मिलाऊँ तो वाटर मैंने पहले बताया था कि वाटर या H3O+ सुनते ही कान खड़े हो जाना चाहिए कि ये सोर्स है H+ का। H+ जब यहाँ एक्ट करेगा दोस्तों तो यहाँ पे इस MgX को हटा के फेंक देगा, मस्ती करने जाओ Mg, और तुम H+ यहाँ लग जाता है, ठीक है। तो ये क्या बन गया दोस्तों, देखिए प्राइमरी सेकेंडरी, सेकेंडरी अल्कोहल बन गया। कंपाउंड बहुत पूछे जाते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है दोस्तों कि कौन कंपाउंड कितना मीथेन गैस दिया, ये कैसे पता चलता है? तो इसको बोलते हैं जेरे-विटॉन्स डिटर्मिनेशन, जेरे-विटनॉप्स डिटर्मिनेशन बोलते हैं। पहले क्वेश्चन आया करता था। ये पता करता है कि इसमें कितने एक्टिव हाइड्रोजन एटम है, कितने जो है मोर एसिडिक हाइड्रोजन एटम है जो कि जुड़े हैं FON से। कैसे पता चलता था? जितना CH4 निकला अमाउंट में, ठीक है, वो वॉल्यूम वाइज नापा जाता है, गैस है तो वॉल्यूम से निकलता है, जितना ज़्यादा मतलब निकला, 1 लीटर निकला तो 1 मीथेन ऐसा समझते हैं, 2 लीटर निकला तो क्लू मिल गया, अब 3 निकला तो 3, एक स्टैंडर्ड ले लिया जाता है कि कितने में कितना निकलता है। उसके बाद ये टेक्निक याद रखना है दोस्तों, जेरे-विटनॉप्स बोलते हैं, जेरे-विटनॉप्स डिटर्मिनेशन के थ्रू हम लोग पता करते हैं कि कितने एक्टिव हाइड्रोजन उसमें है जो कि FON से जुड़े हुए हैं, ठीक है। हेल्प ऑफ grignard reagent यही है, ठीक है। हेल्प ऑफ grignard reagents क्या होता है दोस्तों? ये RMgX के थ्रू ही हम लोग निकालते हैं। कैसे पता चलता है कि किस हाइड्रोजन में कितना एक्टिव हाइड्रोजन है? With the help of Grignard reagent. फिर से बोलिए, किसी कंपाउंड में कितना एक्टिव हाइड्रोजन है ये कैसे पता चलता है? उस कंपाउंड का रिएक्शन करवाइए RMgX से, उसे जो मीथेन गैस निकलेगा वही मेरा एक तरह से इंडिकेशन है कि कितना इसमें एक्टिव हाइड्रोजन है। कोई दिक्कत नहीं। तीसरा रिएक्शन जो जल्दी जल्दी पढ़ते हैं, रिएक्शन ही थोड़ा जो दोस्तों इसमें इंपॉर्टेंट है। अब फ्रेडल क्राफ्ट अल्काइलेशन ये बहुत आसान है कि बेंजीन को यहाँ पे RX लेते हैं, RX को जब हम AlCl3 anhydrous से रिएक्शन करवाएंगे तो ये दोनों मिलके कुछ नहीं बल्कि R+ देने का काम करता है, इलेक्ट्रोफाइल देने का काम करता है। और यही इलेक्ट्रोफाइल जब बनेगा तो इसमें कार्बोनियम आयन रिएक्शन, कहीं भी ज़िंदगी में कार्बोनियम आयन यानी कि कार्बोकेटायन बने तो दिमाग से पूछना है क्या इसमें कार्बोनियम आयन रीअरेंजमेंट होगा, दिमाग बोलेगा यस तो आगे बढ़ जाना है, ठीक है। और हरदम मैंने ज़्यादातर केसेस में रीअरेंजमेंट होते ही होते हैं, रीअरेंजमेंट होता ही होता है दोस्तों, रुकना है, कार्बोकेटायन है, रुकना है रीअरेंजमेंट के लिए, ठीक है। और यही फिर रीअरेंज होकर के यहाँ पे लग जाता है, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन लेता हूँ मैं, benzene plus normal propyl chloride है मान लीजिए, AlCl3, hint मिल गया, A से AlCl3, A से एसाइलेशन, क्या A से AlCl3, A से फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन रिएक्शन क्या बनेगा? चलिए सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, इसको AlCl3 की मदद से ये बना लेता हूँ कार्बोकेटायन, कार्बोकेटायन बन गया। There is a chance of rearrangement पूछना है, यस, क्यों? क्योंकि आप देखिए कि अगर यहाँ पे प्राइमरी है कार्बोकेटायन, तो अगर ये शिफ्ट करके यहाँ आ जाए, अगर ये शिफ्ट करके यहाँ पे आ जाए तो ये सेकेंडरी हो जाएगा, तो यस चांस है प्राइमरी से सेकेंडरी में जाना, रीअरेंजमेंट होगा, ठीक है। 1 2 हाइड्राइड शिफ्ट होगी। अगर मान लीजिए यहाँ पे है तो इस हाइड का इसका हाइड्रोजन यहाँ पे आएगा और ये प्लस चार्ज यहाँ आ जाएगा, इसको 1 2 हाइड्राइड शिफ्ट बोलते हैं दोस्तों। अगर हाइड्राइड नहीं रहे तो फिर कौन सा ग्रुप है जो कि सबसे ज़्यादा तैयार रहता है कि मैं आगे बढ़ूंगा, मैं माइग्रेट करूंगा? You should know the migratory aptitude, सबसे ज़्यादा हाइड्रोजन। फिर उसके बाद कमेंट करिए क्या है, फिनाइल, यस, सबसे ज़्यादा हाइड्रोजन, फिर फिनाइल, फिर टर्शियरी, फिर सेकेंडरी, फिर CH3 होता है दोस्तों। ये माइग्रेटरी एप्टीट्यूड होता है। 1,2 हाइड्राइड शिफ्ट के बाद 1,2 pH- shift होते हैं। पिनाकोल पिनाकोले अरेंजमेंट आपने पढ़ा होगा शायद, ठीक है, तो उसको रेफर करिए थोड़ा। तो ये बनेगा, तो ये कार्बोकेटाइन बन गया। अब ये कार्बोकेटाइन फिर इस पर एक्ट करता है दोस्तों, और फिर यहाँ ये जुड़ जाएगा, तो इसका नाम अब ऑप्शन में जो है बताता हूँ मैं, यहाँ क्या बन गया, इस नाम क्या है, आइसोप्रोपाइल। आइसो का मतलब क्या होता है, ये चीज़, ये जो ग्रुप हो आइसो हुई, ठीक ना, तो ये ग्रुप जो आइसो हो गई तो ये आइसोप्रोपाइल हो गया। अगर मान लीजिए आइसोब्यूटेन लिखना रहता आपको तो कैसे लिखते हैं, एक कार्बन एक कार्बन, पहले इतना फोटो बनना चाहिए, ठीक है। तो ये 3 कार्बन हो गया और आइसोब्यूटाइल बोल रहा है, मतलब एक कार्बन और जोड़ना है, ठीक है। तो ये हो गया आइसोब्यूटाइल, तो ये क्या हो गया, आइसोप्रोपाइल हो गया दोस्तों। ऑप्शन में एग्जाम में आपको क्या देगा, सबसे पहला ही ऑप्शन बुड़बक वाला देता है, नॉर्मल प्रोपाइल बेंजीन। यानी कि जो व्यक्ति ये सोचे कि ये मेरा जो पहले वाला कार्बोकेटाइन था उसमें रीअरेंजमेंट नहीं करवाए तो आपके लिए तैयार है, आइए ट्रैप यहाँ पे फंसिए, यहाँ पे आप आके normal propyl benzene without rearrangement आप फंस जाइएगा, गलती करिएगा। और नीट यही चाहता है कि आपसे गलती करवा दे, नहीं, रुकना है, सोचना है, मेरे सर कैसे पढ़ाए थे, मेरे टीचर ने क्या पढ़ाया था, आपको नोट्स अच्छे से याद होने चाहिए, ये होगा रिवीजन से, ठीक है। और आंसर क्या है दोस्तों, आइसोप्रोपाइल बेंजीन है, ठीक है दोस्तों। चलिए चलते हैं अब। <clears throat> तो विथ आइसोप्रोपाइल बेंजीन हो गया। Also refer Friedel Craft acylation reaction भी थोड़ा देख लीजिएगा दोस्तों, कभी कभी जरूरी रहता है। अगर आपको नहीं पसंद है, अगर आपको नहीं पढ़ना खुद से पसंद है, आप कमेंट करिए, मैं फिर से वीडियो बना दूंगा आपके लिए बहुत अच्छा से, आप कमेंट करिए बस। चलिए चौथा रिएक्शन क्या हो गया दोस्तों, डीहाइड्रोहेलोजिनेशन। नाम में क्या है, डी, डी का मतलब आउट रिमूवल, हाइड्रो का मतलब क्या होता है, हाइड्रोजन, ठीक है, halogen का मतलब क्या होता है, halogen, ठीक है। मतलब इसमें रिमूवल करना हाइड्रोजन का और halogen का, दोनों का जब रिमूवल हो, removal of hydrogen and halogen हो, उसको बोलते हैं डीहाइड्रोहेलोजिनेशन, ठीक है दोस्तों। चलिए मान लीजिए कि ये कंपाउंड है ऐसे करके, ठीक है, इसमें हम ये और ये इस ब्रोमीन के साथ क्या निकलेगा इसको बताइए। तो क्या निकलेगा दोस्तों, कैसे पता चलता है, क्योंकि ये यहाँ बेस मैंने लिया है, ठीक है, अल्कोहलिक KOH आपने पढ़ा होगा कि aqueous prefer substitution and alcoholic prefer elimination, ठीक है, तो ये एलिमिनेट करेगा। इसके पास ऑप्शन है कि ये हाइड्रोजन को लें या ये हाइड्रोजन को लें, तो फिर यहाँ पे डबल बॉन्ड बन जाएगा। लेकिन ये बात अभी तो मुझे पता नहीं है कि कौन हाइड्रोजन को लेना चाहिए, तो वो हाइड्रोजन को लेना चाहिए जिससे कि मोर स्टेबल अल्कीन बने, ठीक है। Product is alkene and always more stable alkene is the product, ठीक है। कभी कभी क्या होता है, यहाँ बेस की जगह अल्कोहलिक KOH लेगा या NaNH2 ले लेता है। एक बार तो कभी कभी कोई बहुत ज़्यादा उसमें ग्रुप लगे होते हैं जो उसको HBr को नहीं निकलने देते हैं। इसका मतलब क्या है कि आपको उसमें क्या लेना है, मोर स्ट्रॉन्ग एसिड यानी कि NaNH2 KN2 लेना है, ठीक है, जो कि बेस के जैसा काम करता है। स्ट्रॉन्गर ये बेस हो गया, ज़्यादा ये स्ट्रॉन्गर बेस होता है, ये कम होता है दोस्तों, ठीक है। तो always more stable alkene with the product. इसमें रिएक्टिविटी क्या होती है, RI होती है, RBr होती है, RCl होती है, RF होती है। क्यों ऐसा क्यों हुआ कि RI ज़्यादा हो गया स्टेबल? क्योंकि अब बताइए, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, एलिमिनेट हो रहे हैं लोग, ये जो ग्रुप है वो भाग रहा है। और मुझे मालूम है कि आयोडीन is अच्छा living group then fluorine, chlorine, bromine, iodine, है कि नहीं? ये ऑर्डर है दोस्तों लिविंग ग्रुप का, लिविंग ग्रुप का ये ऑर्डर है दोस्तों, आप समझ रहे हैं। तो स्टेबिलिटी चेक करने के लिए क्या करनी है आपको, अल्केन की 3-4 फॉर्मूले हैं, उसको देख लीजिए जल्दी से, ठीक है। सबसे पहला क्या होता है, सेटजेफ रूल बोलते हैं या जेटसेफ रूल, दोनों इसका नाम है दोस्तों। Stable alkene with the major product, जो अल्किन मेजर प्रोडक्ट बनेगा उसके लिए क्राइटेरिया है कि उसमें स्टेबल होना पड़ेगा, ठीक ना। More substituted alkene will be the major product, ठीक है। जो वो अल्कीन मेजर प्रोडक्ट बनेगा जो ज़्यादा स्टेबल हो, और ज़्यादा स्टेबल होने के लिए एस से स्टेबल और एस से ही क्या सब्स्टिट्यूटेड, जिसमें ज़्यादा ग्रुप लगे हों वही ज़्यादा स्टेबल भी होगा और वही ज़्यादा सब्स्टिट्यूटेड भी होगा और वही ज़्यादा स्टेबल भी होगा, ठीक है। More substituted alkyl will be the major product, whole life remember रखना है, ठीक ना, कभी नहीं भूलना है। हॉफमैन रूल क्या होता है, ये बोल रहा है कि for living group is cationic मान लीजिए, या केस ऑफ जेमिनल डाइहेलाइड जब रहते हैं तब more acidic hydrogen atom is remove to give major product. इसमें एक नियम है दोस्तों, देखिए आपको बताता हूँ मैं। जैसे कि अगर मैं सेटजेफ रूल को चलूँ तो ये कंपाउंड, ये कंपाउंड और ये कंपाउंड, बताइए तीनों में ज़्यादा ग्रुप किसमें लगा हुआ है, इसमें एक ग्रुप, इसमें दो ग्रुप और इसमें दोस्तों चार ग्रुप। तो बताइए सबसे ज़्यादा कौन हो गया, 3 नंबर, उसके बाद 2 नंबर, उसके बाद 1 नंबर हुआ है कि नहीं, ये हो गया। अगर ये <clears throat> Hofmann rule से जाइएगा तो लिविंग ग्रुप आपको कैटायनिक होने चाहिए, देखिए लिविंग ग्रुप कैटायनिक हो गया, ठीक है। तो आपको ये हाइड्रोजन लेना है, क्यों लेना है दोस्तों, ये hydrogen more acidic hydrogen जो होगा उसे लेना है, और वो होगा देखिए ये और इसमें अगर मैं कंपेयर करूँ कि कौन लूँ, तो इस हाइड्रोजन के बगल में प्लस आई ग्रुप है लेकिन इसमें नहीं है, ठीक है। तो मैं इसे प्रीफर करूँगा और यही निकलेगा और इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे क्या होगा, कंपाउंड बनेगा, अल्कीन बनेगा। तो ये देख रहे हैं ये एक तरह से ऐसा अल्कीन हो गया जो मोर सब्स्टिट्यूट नहीं है, लेकिन ये नियम क्यों फॉलो हुआ, क्योंकि इसमें कैटायोनिक लिविंग ग्रुप थे, ठीक है, समझ में आ गया। अब आते हैं जेमिनल या विसिनल। मैंने पहले भी बताया है कि जेमिनल का मतलब क्या होता है, 1 1 पोजीशन, 1 1 पोजीशन पे ब्रोमीन है दोस्तों, आप देख पा रहे हैं। जब 1 1 पोजीशन पे रहे तो आपको हरदम मोर एसिडिक हाइड्रोजन लेना है और इस केस में ये प्रोडक्ट मिलेगा। ये लाइन कहाँ से आ रही है भाई, अच्छा यहाँ से आ रही है। तीसरा रूल भी है, rule of conjugation. Rule of conjugation क्या बोलता है कि डबल बॉन्ड जो बना उसको चेक करना है क्या वो रेजोनेंस कर रहा है, क्या आपको वहाँ डबल बॉन्ड बनाना है। इसको अगर नीचे तक फॉलो करें, जैसे कि एक यहाँ पे रेजोनेंस पहले डबल बॉन्ड हो रहा था, डबल बॉन्ड था, रेजोनेंस नहीं हो रहा था, सॉरी। तो अगर ये HBr निकल रहा है, देखिए इसके पास दो ऑप्शन है, या तो ये यहाँ से ले ले, जैसे कि इस हाइड्रोजन के पास यहाँ भी एक हाइड्रोजन है ना दोस्तों, तो यहाँ से ले ले या यहाँ से इससे ले ले एक ठो हाइड्रोजन, मान लीजिए मैं इसको नहीं लिख के यहाँ ये ले ले, तो बताइए कि कौन सा लेगा। अगर यहाँ बनेगा तो यहाँ डबल बॉन्ड बनेगा और यहाँ बनेगा तो यहाँ डबल बॉन्ड बनेगा। लेकिन जब यहाँ डबल बॉन्ड बनेगा, मैं दिखाता हूँ कहाँ पे, यहाँ, लेकिन जब डबल बॉन्ड बनेगा और यहाँ पहले से था तो ये ऐसे खुलेगा और ये ऐसे खुल के रेजोनेंस करवा देगा दोस्तों, ठीक है। जब रेजोनेंस करवा देगा तो आपको डबल बॉन्ड वहाँ बनाना है जहाँ की रेजोनेंस चालू करवा दे, ठीक है। इस यही रूल ऑफ कंजुगेशन है। रूल ऑफ कंजुगेशन वो बोलता है कि डबल बॉन्ड आपको वहाँ बनाना है जहाँ पे बनाने से पहले प्रेजेंट डबल बॉन्ड के साथ ये रेजोनेंस कर दे। कितना आसान है और कितना लॉजिकल भी है, है कि नहीं। तो ये है, इसलिए तो मैं बोलता हूँ दोस्तों organic chemistry is all about logics. जिसका लॉजिक नहीं है वो नहीं पढ़े प्लीज़, ठीक है। अगर दो रूल आपस में लड़ने लगे कि मैं भी रूल हूँ, मैं भी रूल हूँ, मैं भी रूल हूँ, तो क्या करना है? अगर दो रूल आपस में कॉन्ट्राडिक्ट करे तो follow Baba of rule of conjugation, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगा दोस्तों। चलिए पांचवा रिएक्शन क्या है? Wurtz reaction. सबसे पहले तो ये नाम जो है सर एडोल्फ वुड्स के नाम पे है, उन्हें सम्मान, क्योंकि फ्रेंच केमिस्ट थे वो, उस समय अल्केन बनाने का तरीका बता रहे थे दोस्तों, जब हम लोग बैलगाड़ी चला रहे थे, ठीक है। अब आइए कि ये अगर मान लीजिए कि HALOALKANES है, इसका सोडियम ईथर के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो कुछ नहीं बनेगा, ये सिमेट्रिकल अल्केन बन जाएंगे दोस्तों। Always symmetrical alkane is form. क्या होता है अगर आप देखिए कि दो Na जो है दोनों इसके साथ और इसके साथ एक मिल करके क्या होगा, ये दोनों जुड़ जाता है और ये क्या बना देता है, सिमेट्रिकल अल्केन बना देता है दोस्तों, ठीक है। अच्छा टू, लेकिन एक क्वेश्चन अभी तो रह ही गया कि अनसिमेट्रिकल अल्केन कैसे बनते हैं। तो वुड्स के नाम पे ही वुड्स फिटिंग रिएक्शन, क्या? Wurtz fitting reaction. आप देखिए कि ये एक सबसे पहले RX मैंने ले लिया और दूसरा RX ले लिया, है कि नहीं, और ये सोडियम ईथर ले लिया। जब लूंगा तो ये इसका और इसका दोनों मिल जाएगा और अनसिमेट्रिकल अल्केन बनेंगे। तो मैं यहाँ पे याद करने वाली बात को फिर से रिवाइज कर देता हूँ कि वुड्स रिएक्शन में रिएजेंट सोडियम ईथर हिट होते हैं, इससे सिमेट्रिकल अल्केन बनते हैं। अनसिमेट्रिकल बनाने के लिए आपको वुड्स फिटिंग रिएक्शन करवाना होगा, जिसमें आपको अलग अलग RX लेने होंगे और उसके साथ ये जो प्रोडक्ट बनता है वो अनसिमेट्रिकल बनता है दोस्तों। क्लियर, खत्म कहानी। जल्दी जल्दी चलते हैं दोस्तों, बहुत टाइम हो गया। रिएक्शन विथ NaCN, NaCN का केस क्यों ले रहा हूँ मैं, क्योंकि ये पूछा जाता है दोस्तों बहुत बार, ठीक है। NaCN के साथ एम्बिएंट न्यूक्लियोफाइल बोलते हैं। एम्बिएंट का मतलब क्या होता है, जो दोनों ओर से एक्ट करे, ठीक है। जब RX का आपने NaCN के साथ रिएक्ट किया पोलर से, तो ये क्या बन गया, RCN। याद रखना है, पोलर क्या करता है दोस्तों, इस जो यहाँ पे बॉन्ड है NaCN की, इसे कंप्लीटली तोड़ देता है। और जब तोड़ देगा तो इसके पास दो ग्रुप रहेंगे जो एक्ट कर सकते हैं, एक C और N। अब बताइए कि C और N में ज़्यादा न्यूक्लियोफाइल ऑर्डर किसका ज़्यादा है, C का ज़्यादा है, इसीलिए A act करेगा, ठीक है। लेकिन केस होता है जब नॉन पोलर हो। नॉन पोलर जब आप सॉल्वेंट लेते हैं तो इसमें ये नहीं टूट पाता है पूरा, और जब C बन ही नहीं पाएगा तो एक्ट क्या करेगा। इसीलिए अब इसके पास एक ही केस बचा कि ये नाइट्रोजन से एक्ट करे, और जब नाइट्रोजन से जुड़ेगा तो ये NC बनाएगा। यानी कि NC कब बनता है, जब नॉन पोलर हो। कब बनता है NC, जब non polar. Non polar do not ionize, so only nucleophilicity property due to this nitrogen, है कि नहीं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। इधर आ जाइए, लोन पेयर को कौन ज़्यादा फेवर कर रहा है, नॉन पोलर, और इस माइनस को कौन फॉलो कर रहा है दोस्तों, ज़्यादा फेवर कर रहा है पोलर, ठीक है। चलिए खत्म हो गया, कोई इसमें दिमाग लगाने की बात नहीं है दोस्तों, एकदम प्यार प्यार से आगे चलना है। रिएक्शन, अब पोलर नॉन पोलर सॉल्वेंट में भी बहुत लोगों को बहुत दिक्कत होता है, वो भी मैं क्लियर कर देता हूँ। Reaction with potassium ethoxide in ethanol, ये बहुत बार क्वेश्चन पूछता है, पहले क्वेश्चन पूछा था, अभी अभी कभी कभी पूछ सकता है दोस्तों। नीट का ट्रेंड चेंज हो रहा है, कभी भी पुराने क्वेश्चन को ही उठा करके पूछ देता है ये। अच्छा, क्या क्वेश्चन पूछता है दोस्तों कि ये जो पोटासियम इथोक्साइड है, ये पोटासियम जो इथोक्साइड है इसके साथ इथानोल दिया हुआ है दोस्तों, और प्रोडक्ट पूछ रहा है, ठीक है। आपको क्या करेगा आप बताइए, ये जो है मेरे दिमाग में ये आया कि अगर ये पोटासियम इथोक्साइड है, यानी कि ले दे के सोर्स किसका है, इथोक्साइड का ही है, ठीक है। ये इथोक्साइड किसके जैसा एक्ट करेगा, बेस और न्यूक्लियोफाइल। कभी भी ऑप्शन ये उठे कि बेस की न्यूक्लियोफाइल, तो अपने को देखना है कि क्या बेस है तो एसिड बेस रिएक्शन होगा। तो आपको देखिए सबसे पहले हमको मालूम है कि OET यानी कि क्या बोलते हैं इसको, इथोक्साइड आयन एक स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल है, ठीक है। लेकिन क्योंकि ये पोलर सॉल्वेंट, अब फिर से पोलर सॉल्वेंट आ गया, पोलर सॉल्वेंट वो होता है दोस्तों जो कि बताइए, जो कि ज़्यादा चार्जेस रखे, यानी कि जो टूट करके क्या दे, H+ दे, वो प्रोटिक पोलर सॉल्वेंट होते हैं। और ए प्रोटिक पोलर सॉल्वेंट को आगे मैं बताने वाला हूँ। अब देखिए क्योंकि ये न्यूक्लियोफाइल बहुत स्ट्रांग था, नहीं लेकिन क्या बोलते हैं लड़की का चक्कर बाबू भैया, है कि नहीं। ये स्ट्रॉन्गर जो न्यूक्लियोफाइल था इस पोलर सॉल्वेंट में प्रेजेंट होने के कारण ये क्या किया कि ये देखिए इथोक्साइड अपना काम भूल गया, भटक गया बेचारा। ये इथोक्साइड इस हाइड्रोजन के साथ H bond बनाने लगा, और जैसे ही इसने H bond बना लिया ये वीक हो गया, कमज़ोर हो गया। इसलिए दोस्तों मैं बोलता हूँ कि तैयारी के दौरान अपने आप को आइसोलेट रखिए, अपने आप को ज़्यादा वक्त ज़ाया नहीं करिए, और ज़रूरी है कि हम अपने काम पे फोकस करें। देखिए ये इथोक्साइड काम से भटक गया और ये न्यूक्लियोफाइल वीक हो गया, और जैसे ही वो इथोक्साइड वीक हो गया, ये अब क्या करेगा, then ethoxide as a base. अब थक गया बेचारा, बोला कि मैं न्यूक्लियोफाइल नहीं रहूँगा, अब मैं बेस बन जाऊंगा, और जब बेस हो जाएगा तो बेस फेवर्स E2 elimination, और क्या बना देता है दोस्तों, अल्कीन बना देता है। और अकॉर्डिंग टू सेटजेव रूल इसके प्रोडक्ट बन जाते हैं, है कि नहीं। और यहाँ पे ये बन रहा था, अब देखिए ऊपर से मैं लाता हूँ, हाँ ये निकल जाएगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे ये बेस के जैसा एक्ट हुआ और बेस एसिड को निकाल लिया। क्लियर हुआ पूरा, ठीक है। अच्छा, क्या होगा जब ये कोई पोलर सॉल्वेंट ना रहे, क्या होगा जब न्यूक्लियोफाइल बॉन्ड नहीं बनाएगा? देखते हैं, OET is a strong nucleophile, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल है, और ये नॉन पोलर में रहने के कारण, जैसे कि मान लीजिए एसीटोन, मैं पूरा बताता हूँ सॉल्वेंट के बारे में 2 मिनट। नॉन पोलर सॉल्वेंट में रहने के कारण कोई हेच बॉन्डिंग नहीं करेगा, और नहीं करेगा तो act as a nucleophile itself. कोई इसमें देखिए, ये एकदम नीट फोकस्ड बच्चा है, NEET focused student, NEET focused student है, ठीक है। और ये रिएक्शन जाता है SN1 से, और जब ये आएगा तो OET यहाँ पे एक्ट करेगा दोस्तों, जैसे ही OET करेगा तो यहाँ पे OET लग जाएगा, ये जाता है SN1 के थ्रू, ठीक है। और ये जो बेस वाला था वो किससे जाता है, E2 से जाता है। क्लियर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं आपको सॉल्वेंट के बारे में पूरा बता देता हूँ अच्छे से कि अगर सॉल्वेंट दो तरह के होते हैं, एक होते हैं पोलर सॉल्वेंट, एक होते हैं non polar solvent. Polar solvent उसे बोलते हैं जब बॉन्ड जो है उस तरह के एलिमेंट में बने आपस में जिनके बीच इलेक्ट्रोनिगेटिव की डिफरेंस बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। जैसे कि H और O, H और F, H और N, इस सब में जब बनेगा दोस्तों तो हाइड्रोजन की जो संगति है FON से है, बहुत पैमानों से दोस्ती है, ठीक है। तो इलेक्ट्रोनिगेटिव डिफरेंस बहुत ज़्यादा है, तो ये कंपाउंड क्या हो जाएगा, पोलर। नॉन पोलर में क्या होता है, आपस में मित्रता होती है, जैसे कि पेंटेन, ये देखिए कार्बन कार्बन में बॉन्डेड है, क्या ये कार्बन ये कार्बन एक दूसरे से बेईमानी करेगा? दोनों की इलेक्ट्रोनिगेटिविटी सेम हुई कि नहीं? जब इलेक्ट्रोनिगेटिविटी दोनों में सेम हो तो बोलते हैं नॉन पोलर। नॉन पोलर और पोलर से क्या समझते हैं आप, जब ये दोनों में दोस्ती हुई, ठीक है, ये दोनों में कुछ भी मान लीजिए, ये ग्रुप मान लेता हूँ मैं कुछ देर के लिए, ये मान लीजिए कार्बन के साथ ये ग्रुप जुड़ा हुआ है, तो ये ग्रुप बेईमानी नहीं करे, और अगर करेगा बेईमानी करेगा तो इसके इलेक्ट्रॉन क्लाउड को ऐसे खींच लेगा, और जैसे खींचेगा तो इस पर माइनस और इस पर प्लस आने लगेगा। तो क्या ये इस पर पोल डेवलप हो गए? तो yes, so that's why it is polar, ठीक है। अच्छा, नहीं पोलर का क्या मतलब हुआ, जो ग्रुप हो ये कुछ और नहीं बल्कि सी के ही बराबर हो जाए, तो दोनों जब बराबर हो जाएगा तो अपने में बेईमानी नहीं करेगा, कोई चार्ज नहीं आएगा, और जब चार्ज नहीं आएगा तो क्या हो जाएगा दोस्तों, नॉन पोलर। इजी। कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं। इसके एग्जांपल्स हैं पेंटेन, बेंजीन, टॉलिन और डाईइथाइल ईथर, जो होते हैं नॉन पोलर सॉल्वेंट होते हैं। लेकिन पोलर सॉल्वेंट अब भी दो तरीके के होते हैं, कौन कौन होते हैं? एक होता है प्रोटिक पोलर सॉल्वेंट और एक होता है एप्रोटिक पोलर सॉल्वेंट। उसी पोलर सॉल्वेंट को दो तरीके में बांटा गया, जब दोनों में इलेक्ट्रोनिगेटिव डिफरेंस बहुत ज़्यादा हो तब पोलर सॉल्वेंट, जब उतना नहीं लेकिन ठीक ठाक हो तब एप्रोटिक पोलर सॉल्वेंट बोलते हैं।
और ये इतना ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव रहता है कि H बोलता है कि अब मैं नहीं रह पाऊंगा भाई, मैं H plus के रूप में रिलीज हो जाऊंगा तुमसे, मैं तंग आ गया हूँ, ठीक है। ये टूट जाता है दोस्तों। ये बोलता है H क्या बोलता है यहाँ पे, H क्या बोलता है ऑक्सीजन से कि मैं टूट जाऊंगा, H plus निकल जाऊंगा बाहर। और जब H plus निकल जाए तो वो क्या होता है, प्रोटिक पोलर सॉल्वेंट, जो यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है। ये प्रोटिक पोलर सॉल्वेंट क्या होता है, जो do not release H plus। कुछ एग्जांपल मैं देख लेता हूँ जल्दी से, वाटर, ठीक है, मिथाइल अल्कोहल, फिनॉल। देख रहे हैं यहाँ पे O और H के बीच ये बहुत बेईमान से सीधा साधा की दोस्ती हो गई है, ठीक है, इसीलिए बेईमान लोगों से बच के रहे दोस्तों, ठीक है। ये इथाइल अल्कोहल देख पा रहे हैं, ये जो है मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव के साथ हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है, तो H plus बन के रिलीज होगा। जब H plus बन के रिलीज हो तो क्या बोलते हैं उसको, प्रोटिक पोलर सॉल्वेंट बोलते हैं, है कि नहीं। और जब नहीं रिलीज करे तो उसमें एग्जाम्पल क्या आते हैं, DMF, DMA, DMSO, acetone. Acetone तो हम लोग पढ़ा ऊपर में पढ़े थे chloroform के वक्त में। DMSO क्या होता है, डाईमिथाइल सल्फोना ऑक्साइड होता है। DMA क्या होता है, डाईमिथाइल एसीटामाइड। ये क्या होता है, डाईमिथाइल फॉर्मामाइड होता है दोस्तों। <clears throat> इन our question, मेरे क्वेश्चन में भी क्या था सबसे ऊपर, अगर देखिए ध्यान से, ये <laughs> इथाइल अल्कोहल। इथाइल अल्कोहल क्या मैं बता रहा था बार बार कि ये क्या है, एक पोलर सॉल्वेंट है। मैं क्या बता रहा था दोस्तों, देखिए थोड़ा सा यहाँ दिक्कत हो रहा है, ये क्या है, पोलर सॉल्वेंट है, पोलर सॉल्वेंट है, पोलर सॉल्वेंट। <clears throat> और इसको मैंने पोलर सॉल्वेंट में ही लिखा है, यहाँ पे मैंने लिखा है मिथाइल अल्कोहल, इथाइल अल्कोहल, ये जो पोलर सॉल्वेंट में आते हैं। इधर आप याद करेंगे नॉन पोलर सॉल्वेंट को भी बहुत अच्छे से। यही बात है कि बात निकलेगी तो दूर तक जाएगी, क्योंकि मैंने 30 मिनट बोला था दोस्तों, और ये सब बताने में ही, ये कॉन्सेप्ट को एस्टैब्लिश करने में ही थोड़ा टाइम लग जाता है। इसे रुक करके अच्छे से आप पढ़ेंगे, और मैं इसका PDF जो है अपने टेलीग्राम चैनल bravodrsp पे डाल दूंगा, आप वहां से ले सकते हैं। बड़ा नीट एंड क्लीन, उसको बार बार रिवाइज करें, यकीन मानिए आपको फ़ायदा नहीं हुआ तो फिर आप बोलिएगा, ठीक है। फिर जल्दी जल्दी अब चलते हैं, मेरा सब खत्म हो गया है, ठीक है। सभी रिएक्शंस मैंने कंप्लीट कर लिए। सबसे पहले मैंने हेलोजिनेशन से शुरू किया था, मैं जल्दी से आपको एक बार फिर से दोहरा देता हूँ दोस्तों, क्योंकि देखिए सबसे पहले हेलोजिनेशन रिएक्शन एक हो गया, हेलोजिनेशन रिएक्शन। हेलोजिनेशन रिएक्शन ही दो तरह के, एक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, एक फ्री रेडिकल मैकेनिज्म से गया, ठीक है। उसके बाद रिएक्शन विद grignard reagent मैंने पढ़ लिया, Grignard reagent nothing but the donor of R minus, ठीक है। तीसरा रिएक्शन क्या हुआ दोस्तों, फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन रिएक्शन, ये पढ़ लिया RCl AlCl3 के थ्रू, ठीक है, तीन हो गया दोस्तों। चौथा चलते हैं डीहाइड्रोहेलोजिनेशन, यानी कि removal of water and halogen with the help of base, strong base लेते हैं हम लोग NaNH2, चौथा हो गया दोस्तों। पांचवा क्या, देखिए यहीं पे अल्कीन वगैरह को क्या कौन स्टेबल होगा ये बताने में टाइम थोड़ा लग जाता है दोस्तों, मैं माफ़ी भी चाहता हूँ, ठीक है। पांचवा रिएक्शन क्या हो गया, Wurtz reaction, sir Adolf Wurtz को मेरा सम्मान है। फिर उसके बाद छठा रिएक्शन क्या हो गया, reaction with NaCN, NaCN with polar and non polar के साथ, आप ध्यान से देखिएगा, ठीक है। फिर रिएक्शन विद पोटाशियम इथोक्साइड हो गया दोस्तों। 7 तरह के रिएक्शन मैं यहाँ देख चुका हूँ। और आठवां तरह का जो रिएक्शन मैं बता रहा हूँ वो बस आपको इंपॉर्टेंट है, थोड़ा थोड़ा बस एक एक लाइन में, कि फिंकेस्टल रिएक्शंस क्या होता है।
frankenstein reaction क्या होता है? halogen एक्सचेंज रिएक्शन बोलते हैं दोस्तों। आप RBr लिया, NaI लिए, आप चाहते हैं कि नहीं मैं Br को हटा दूं, I को ले लूं, तो आपको कुछ नहीं एसीटोन ले लेना है और ये RI से रिप्लेस हो जाता है। मतलब यहाँ एक्सचेंज हुई halogen की, क्या बोलते हैं दोस्तों, एक्सचेंज हुई halogen, यहाँ एक्सचेंज हुए, Br is replaced with I, ठीक है। तो एक तरह का ये क्या हो गया, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो गया, SN1 mechanism से जाएगा दोस्तों, ठीक है। एक होता है hunsdiecker reaction. Hunsdiecker reaction में क्या होता है, आप ध्यान से देखें, ये जो ग्रुप है पूरा COOAg, ठीक है, इसका रिएक्शन जब Br2Cl से करवाते हैं तो पूरा का पूरा चीज़ ये Br से रिप्लेस हो जाता है, ये इतना बड़ा चीज़ Br से रिप्लेस हो जाता है, ठीक है। और अगर यह मान लीजिए Ag भी नहीं लगा हुआ है तो पूरे ग्रुप को अगर आपको Br में कन्वर्ट करना है तो ये रिएजेंट लिया जाता है। ये पूछता है डायरेक्ट क्वेश्चन, ये दे देगा, ये दे देगा और बीच में पूछेगा क्या ले, आपको लेना है क्या, NH4OH, AgNO3, Br2Cl4, bunch of reagent that convert COOH into Br। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया दोस्तों। अब मैं खत्म की ओर हूँ, मैं चलने वाला हूँ। स्टेट ऑफ स्टेट ये बोलता है कि ये रिएक्शन SN1 से जाएगा कि SN2 से जाएगा दोस्तों। ये रिएक्शन मैकेनिज्म का चीज़ है, लेकिन तब पर भी मैं जल्दी जल्दी बोल के निकल जाता हूँ। SN1 is all about the stability of carbocation और SN2 is all about stability नहीं, स्टेबिलिटी तो उसमें बनता ही नहीं है, पीछे से डायरेक्ट लगा और वहाँ लिविंग ग्रुप निकलता है। लिविंग ग्रुप का निकलना और पीछे से इन्वर्जन के थ्रू न्यूक्लियोफाइल का एक्ट करना दोनों साथ साथ होता है, तो there is no chance कि ये कार्बोकेटायन बने, इसीलिए उसको दिक्कत है स्टेरिक रिपल्सन से, भीड़ भाड़ ज़्यादा ना रहे उस पर, ठीक है। जो समझ रहे हैं बच्चे रिएक्शन मैकेनिज्म थोड़ा भी पढ़े होंगे उनको पता होगा इन्वर्जन क्या होता है, रिटेंशन क्या होता है, रेसमिक मिक्सचर क्या होता है, मेसो कंपाउंड क्या होता है। Very good. चलिए, क्योंकि ये समय अब उतना पढ़ाने का नहीं है, अब मैं नीट के ट्रेंड एनालिसिस कर रहा हूँ तो मैं जल्दी जल्दी बोल के निकलना चाहता हूँ ताकि मैक्सिमम बेनिफिट हो, समय भी बर्बाद ना हो। अल्फा अल्काइल ब्रांचिंग होने से क्या होती है दोस्तों, अल्फा अल्काइल ब्रांचिंग होने से मान लीजिए कि ये अल्फा पोजीशन है, यहाँ पे मेरा Cl था, इसी ये अगर ये अल्फा पोजीशन है तो यहाँ पे एक C लग गया, इसको क्या मैं बोलूँगा कि अल्फा अल्काइलेशन हो रहा है। यहाँ पे भी एक लग गया, सॉरी यहाँ पे C बार बार मैं लिखना चाह रहा हूँ, C लगना चाह रहा हूँ। मान लीजिए कि ये कंपाउंड है, ये एक कंपाउंड है, ये एक कंपाउंड है, बताइए ये बार बार क्या हो रहा है, अल्फा का अल्काइलेशन ब्रांचिंग हो रहा है, तो कौन ज़्यादा स्टेबल है दोस्तों बताइए। ये तो प्राइमरी हो गया, ये सेकेंडरी हो गया, ये नहीं, ये CH3 हुआ, ये प्राइमरी हुआ और ये सेकेंडरी हो गया दोस्तों। तो अल्फा अल्काइल ब्रांचिंग से स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकेटायन तो बढ़ेगी ही बढ़ेगी, है कि नहीं, लेकिन ये भीड़ भाड़ बहुत कर रहा है तो SN2 घट जाएगी। वैसे ही अल्फा अनसेचुरेशन से क्या होगा दोस्तों, SN1 घटेगी, SN2 बढ़ेगी। बीटा अनसेचुरेशन से क्या होगा दोस्तों, SN1 बढ़ेगी और SN2 भी बढ़ेगी। माइनस आई और माइनस एम कार्बोकेटायन की स्टेबिलिटी को घटा देगा दोस्तों, लेकिन SN2 की रिएक्टिविटी को बढ़ा देगा। माइनस आई और प्लस एम क्या करेगा दोस्तों, SN1 की रिएक्टिविटी को बढ़ा देगा, SN2 पे कोई इफेक्ट नहीं।
इफेक्ट ऑफ ब्रिज हेड, कभी भी SN1 और SN2 reaction bridge head पे नहीं होते, आप लोग पढ़ा होगा, ठीक है दोस्तों। ये हो गया इफेक्ट ऑफ लिविंग ग्रुप। हम क्या चाहते हैं कि मेरे SN1 में अच्छे लिविंग ग्रुप हो, गुड लिविंग ग्रुप हो, भागे तेजी से, जल्दी भाग जाए, है कि नहीं। तो ये लिविंग ग्रुप जो SN1 की रिएक्टिविटी को बढ़ा देता है और SN2 के भी रिएक्टिविटी को बढ़ा देता है। सॉल्वेंट इफेक्ट पोलर जो है, क्योंकि एक कार्बोकेटाइन पोल्स पे होते हैं, माने चार्ज्ड चीज़ है, तो पोलर सॉल्वेंट यानी कि जो मैंने ऊपर पढ़ाया था आपको water, acetone, sorry ethyl alcohol या फेनॉल ये वगैरह जो है, पोलर सॉल्वेंट लीजिएगा तो SN1 को फायदा होगा, क्योंकि वहाँ पोलर चीज़ बनेगा, कार्बोकेटाइन को फेवर करेगा दोस्तों। लेकिन लेस पोलर SN2 को फेवर करता है। कॉमन आयन इफेक्ट SN1 को घटाता है, no effect of SN2। Common ion कैसे समझते हैं दोस्तों, मान लीजिए कि Cl बन के निकल रहा है लिविंग ग्रुप में और पहले से ही Cl बना हुआ है, तो इन दोनों में आपस में झगड़ा हो जाएगा कि तुम क्यों निकल रहे हो, तो इसको निकलने नहीं देगा, और जब नहीं निकलेगा तो SN1 की रिएक्टिविटी घट जाएगी। इस पर मैं, अगर आप चाहते हैं कि इस पर मैं बहुत अच्छे से SN1 और SN2 को डिस्कस करूं तो कमेंट करके बताइए कि कितने लोग हैं जो चाहते हैं कि SN1 और SN2 पे अच्छे से डिस्कस हो। मैं इसे फिर, क्योंकि समय की मेरे पास किल्लत है दोस्तों, तो उस पर बहुत ज़्यादा वीडियो भी नहीं बना पाऊँगा। स्ट्रेंथ ऑफ न्यूक्लियोफाइल, आप देख पा रहे हैं कि जितना वीकर होगा वो फेवर करेगा SN1 को, क्योंकि वीक हम चाहते हैं कि कार्बोकेटाइन बने आराम से, ठीक है, मतलब धीरे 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 न्यूक्लियोफाइल आए और लगे, ये मेरा SN1 में कहना है। और SN2 में क्या है कि जल्दी से आए, इसीलिए स्ट्रॉन्गर फेवर्स SN2, ठीक है। डिटर्मिनेशन ये पूरा खत्म हो गया दोस्तों, बस दो तरह का और बचा हुआ मात्र है, determination of mechanism of reaction, ठीक है, किस तरह के रिएक्शन होंगे। देखिए सबसे पहले क्या होगा, बहुत मैं बेसिक बेसिक बता देता हूँ, इतना आसान आसान क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों नीट में कि बहुत हंसी भी लगता है कभी कभी बनाने वक्त। पूछा जाएगा कि इन चारों रिएक्शन में सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन कौन है। सब्स्टिट्यूट अपने वर्ड सुना है, फुटबॉल में सब्स्टिट्यूट होते हैं, एक के बदले एक आता है, एक गया तो एक आया। यहाँ देखिए, यहाँ X और OH है, क्या बताइए R के पहले पास जो X था वो रिप्लेस हो गया ना OH से, यानी कि पहले कुछ था अब उसकी बदले कोई आया है, उसकी बदले कोई आया है, ठीक ना, पहले से था कुछ तब उसके बदले आया है, ये सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होता है। एलिमिनेशन रिएक्शन का मतलब क्या था कि जो पहले था लेकिन अब नहीं है, एलिमिनेट, यानी कि Indian government eliminate twin tower, है कि नहीं, इंडियन गवर्नमेंट है ये। तो एलिमिनेशन रिएक्शन का मतलब है कि पहले इस कंपाउंड में Br था, अब कुछ रिएक्शन करने के बाद कहाँ गया Br, Br तो है ही नहीं। तो एलिमिनेशन रिएक्शन वो होता है कि जिसमें पहले कुछ हो, Br था लेकिन अब नहीं है दोस्तों, तो एलिमिनेशन रिएक्शन हो गया। एलिमिनेशन रिएक्शन में हरदम डबल बॉन्ड बनते हैं प्रोडक्ट में, तो आप प्रोडक्ट देख के भी बोल सकते हैं क्या डबल बॉन्डली जो प्रोडक्ट बने हैं वो सब्स्टिट्यूशन से हो सकते हैं, नहीं हो सकते हैं, ये तो सिंपल है। इसीलिए डबल बॉन्ड जो प्रोडक्ट बनता है वो क्या होता है दोस्तों, एलिमिनेशन रिएक्शन से थ्रू जाएगा। एडिशन में क्या नाम ही है, जो नहीं था वो अब ऐड होगा प्रोडक्ट में। जैसे कि आपके मम्मी ने ऐड किया होगा नया सेट ऑफ ज्वेलरी, दिवाली पे खरीद के, धनतेरस पे खरीद के हम लोग करते हैं दोस्तों, तो ये हो गया। आप देख पा रहे हैं कि यहाँ एक डबल बॉन्ड है, और डबल बॉन्ड जब सबस्ट्रेट में रहे तो दिमाग क्लिक करना चाहिए एडिशन रिएक्शन, और जब ऐड हुआ तो Br पहले तो था नहीं लेकिन अब दिख रहा है, यानी कि मतलब ये एडिशन रिएक्शन के थ्रू ही आया होगा। एडिशन रिएक्शन में डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड कम हो जाते हैं। मान लीजिए कि यहाँ पहले एक था, अब यहाँ शून्य है, है कि नहीं, तो ये हुआ। एक्स्ट्रा एजेस थोड़ा मैं बढ़ा देता हूँ दोस्तों। एक्स्ट्रा एजेस तो grip on the haloalkanes and haloarenes। कभी कभी क्वेश्चन कुछ भी पूछ, कायरलिटी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो तीन कंपाउंड तुमको दे दिए जाएंगे, मैलिक एसिड, लैक्टिक एसिड और टेरिक एसिड का। ये आप डायग्राम देख लीजिए, ये होते हैं। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, या मैं अपने चैनल bravodrsp पे पूरा PDF डाल दूंगा दोस्तों, आप वहां से ले सकते हैं जुड़ करके, ठीक है दोस्तों। चलिए, और ये tartaric acid, alpha amino acid सबको पता होगा दोस्तों, कुछ कुछ बायोलॉजी बायोकेम मॉलिक्यूल्स में आप लोग पढ़े होंगे। ये कार्बन है, ये COOH NH2 दोनों ग्रुप एक ही पर है तो अमाइनो एसिड बोलते हैं, ठीक है। नॉर्मल ब्यूटेन ये है दोस्तों, ये तो सबको पता होगा। नॉर्मल ब्यूटाइल क्या होता है, इसमें से ये एक हाइड्रोजन एक हट जाएगा तो नॉर्मल ब्यूटाइल हो जाएगा। सेकेंडरी ब्यूटाइल क्या होता है दोस्तों, ये देखिए ये ग्रुप रहना जरूरी है सेकेंडरी के लिए, जहाँ भी सेकेंडरी बोले ये ग्रुप करना जरूरी है, ठीक है। आइसो ब्यूटाइल में क्या करना है, ये ग्रुप करना जरूरी है, मैंने पहले भी बताया था आइसो के लिए। और टर्शियरी के लिए क्या जरूरी है दोस्तों, नियो वाला फॉर्म होना चाहिए, ठीक है। चलिए बहुत आसान आसान चीज़ है। न्यूक्लियोफिलिसिटी ऑर्डर देख लीजिए एक बार। न्यूक्लियोफिलिसिटी ऑर्डर अगर पीरियड में देखते हैं तो सबसे ज़्यादा न्यूक्लियोफाइल ये है। एम्बिएंट वाले में याद होगा दोस्तों C- और N dot पे अगर देखा जाए तो ये ज़्यादा क्यों पहले चल जाता था पोलर सॉल्वेंट में, क्यों? क्योंकि इसके लिए न्यूक्लियोफिलिसिटी ज़्यादा थी। अभी दिख रही है कि अच्छा न्यूक्लियोफिलिसिटी ज़्यादा थी, ठीक है। इन ग्रुप में अगर जाए तो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन जो होता है, <clears throat> मैं तेज़ हूँ दोस्तों, थोड़ा सा मैं फास्ट हूँ, क्यों हूँ? क्योंकि समय कम है और आपके पास भी समय कम है। अगर आपको तेज़ लग रहा हो तो आप स्लो वीडियो करके देखें, तब आपको फ़ायदा हो सकता है, या यूँ थोड़ा पढ़ के आएँ, ठीक ना, तो आपको ये ज़्यादा मज़ा आएगा। मैं जल्दी जल्दी से ट्रेंड बता देता हूँ। <clears throat> तो ट्रेंड ये है न्यूक्लियोफिलिसिटी की कि ऐसे ऊपर और ऐसे जाती है। लिविंग ग्रुप की क्या होती है, इसकी जस्ट अपोजिट होती है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, इन पीरियड इधर जाता है और ग्रुप में नीचे की ओर बढ़ता है, ठीक है। मस्ट रीड चैप्टर्स कौन कौन है, बस मेरे सब खत्म हो गए, बस एक और बचा हुआ मस्ट रीड। मैं चाहूँगा कि आप इस क्वेश्चन को बनाने से पहले आइसोमेरिज्म थोड़ा पढ़ लीजिए, क्योंकि कायरलिटी वाला क्वेश्चन बहुत रहता है। रिएक्शन मैकेनिज्म थोड़ा बेसिक क्लियर कर लीजिए SN1 और SN2 को दोस्तों, है ना, बहुत पूछे जाते हैं और आप आसान से कर सकते हैं। आप इतने टैलेंटेड हैं, आप इतना मेहनत किए हैं, थोड़ा सा और मेहनत 4 महीने करिए, आपके रिजल्ट में बस आपके गले में आ जाएगा। कितना आसान है लेना यार, थोड़ा सा मेहनत करना है। लास्ट में सब्स्टिट्यूएंट इफेक्ट तो भाई कभी नहीं भूलना है, -I -M। अगर आपको कोई दिक्कत हो मुझे कमेंट करिए कि भैया मुझे चाहिए, मैं बनाऊंगा आपके लिए, मैं बनाऊंगा आपके लिए ये वीडियो, इस पर तो मैं तुरंत बनाने के लिए तैयार हूँ, ठीक है। If you understand whole concept, अगर आपको बहुत अच्छे से ये कॉन्सेप्ट पूरा समझ में आ गया तो मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा कि आपका 20 नंबर इस 60 ऑर्गेनिक में सिर्फ इस PDF से कोई नहीं रोक सकता, कोई नहीं रोक सकता। मैंने पहले ही बोला था 10 नंबर ऊपर बोले थे, लेकिन अब नीचे आते आते तक आपको सॉल्वेंट मैंने बता दिया, अल्कीन के प्रोडक्ट कैसे बनते हैं, कितने तरह के रूल ऑफ कंजुगेशन क्या क्या मैंने बता दिया, बहुत सारा चीज़ बता दिया दोस्तों। अगर आप सही से करते हैं, आप, मैं बोल के रहा हूँ कि ये सिर्फ क्लास से आपको 20 नंबर से ज़्यादा क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। तो चलिए लास्ट में अब ज़रूरी है कि अपने आप को कनेक्टेड भी रखना है मेरे साथ और अपने आप को मोटिवेटेड भी रखना है। तो बहुत लोगों को बहुत डर लगता है दोस्तों नीट से कि क्या होगा नहीं होगा। उसके लिए मैंने एक लाइन लिखा हुआ है कि fear does not exist anywhere. Fear कहीं नहीं है, सिर्फ कहाँ है, ये आपके दिमाग में है। नहीं लगता कि कल क्या हो जाएगा, कल क्या हो जाएगा, कल क्या हो जाएगा, ये सबके साथ होता है एग्जाम वाले एक दिन से पहले, ठीक है। और वो सिर्फ उनके माइंड में होता है, कहीं होता थोड़ी ना है। आपके टेंशन लेने से एग्जाम थोड़ी ना कुछ हल्का और भारी हो जाएगा, जो होना है तो वही होगा दोस्तों, ठीक है। इसलिए ज़रूरी है कि इस बात को ध्यान से सुने कि fear does not exist anywhere except in your brain. अपने ब्रेन पैरेन्काइमा का सही से इलाज कीजिए, ठीक है। इसको हावी नहीं होने दीजिए। जब भी डर लगे तो बोलिए यार खाली दिमाग में हमको डर लग रहा है, कहीं है थोड़ी ना, ठीक है। तो ये होता है दोस्तों। और एक कहावत और है जो मैं बहुत पसंद करता हूँ कि well begun is half done, ठीक है। अगर आप सही से शुरू करते हैं तो आपका आधा ख़त्म अभी ही हो गया, यानी कि अभी 360 नंबर लाने के योग्य हो गए, ठीक है दोस्तों। तो ये मेरी मोटिवेशन कुछ जो अंत में मैं करना चाहता हूँ अपने बच्चों को, अपने भाइयों को और सबको, जितने भी लोग देख रहे हैं वीडियो, कि ज़रूरी है कि आप मोटिवेटेड रहें, ठीक है। इसलिए मैं कमेंट्स में भी ये लिखना चाहता हूँ कि स्टे कनेक्टेड, स्टे मोटिवेटेड। और आपको बहुत सारी बधाई नीट के लिए अभी ही मैं देना चाहता हूँ कि मुझे मालूम है कि आप ज़रूर ज़रूर डॉक्टर बनिएगा। मेरा नाम है डॉक्टर सत्यप्रकाश नारायण, MBBS PMCH। अगर आपको ये कंटेंट पसंद आता है दोस्तों, क्योंकि मैं बहुत मेहनत करके इसे बनाता हूँ, तो मैं चाहूँगा बस इतना कि ये चीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे। जितनी ज़्यादा तो लोगों तक पहुँच जाएगी, मेरी मेहनत सफल हो जाएगी, आपके दोस्तों को थोड़ा फ़ायदा भी हो जाएगा कि उन्हें एक अच्छा कंटेंट मिला। अगर आपको अच्छा कंटेंट लगे तो, अगर आप कुछ और लगे, अगर आप इसमें कुछ चेंजेस करना चाहते हैं, सुझाव के लिए मेरे कमेंट बॉक्स खुले हुए हैं, आप भर भर के मुझे वहाँ सुझाव दे सकते हैं। मैं अपने लेक्चर्स में, अपने वीडियोस में चेंजेस लाने के लिए तैयार हूँ। आपको क्या करना है, इसे थोड़ा पसंद कर देना है, एक थम्स अप लाइक कर देना है, शेयर कर देना है दोस्तों, ताकि ज़रूरी है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे पहुंचाएं, अपने दोस्तों को मदद करें और थोड़ा जाने लोग कि किस तरह से नीट की ट्रेंड है, जानेंगे तो उनको फ़ायदा ही होगा। और एक सब्सक्राइब कर दें इस पर, क्योंकि ये नया चैनल है दोस्तों, थोड़ा अभी जो डेटा बता रहा है कि इतने सारे लोग देखते तो हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो ज़रूरी है कि थोड़ा सब्सक्राइब कर दीजिएगा तो मुझे मोटिवेशन मिलते रहेगा। आपको तो मोटिवेशन देने के लिए मैं हूँ, लेकिन मुझे मोटिवेट आप ही करिएगा। तो ये थोड़ा डेटा देख लीजिए। बाकी बहुत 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 thank you, जुड़े रहिए और अगला वीडियो कौन सा लाना है इस पर कमेंट करके बताइए। गुड नाइट, अपना ख्याल रखिए, thank you.